अच्छा, आज जो है हम स्टार्ट कर लेते हैं अपना जो है वो फेवरेट टॉपिक ppc. इससे पहले जो है वो हमने बेसिकली बेस बनाई है ppc के लिए कि ताकि जब हम ppc पे जाएं तो हमारे जो बेसिकली लिस्टिंग के रिलेटेड जो कंसेप्ट्स हैं या जो हमारे कंसर्न्स हैं वो क्लियर हों। अच्छा, ppc आज का जो सेशन है आ, वो ppc की एक अप्रोच के ऊपर है और जो बेसिक KPIs हैं या की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स हैं किसी भी ppc कैंपेन्स की परफॉर्मेंस को मेजर करने के लिए, उसको जो है हम डिस्कस करेंगे और इस तरह आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह हम जो है वो फर्दर डीप जो है वो जाते रहेंगे with the passage of time. अच्छा, ppc आप सबको ही पता है कि पे पर क्लिक है, जिस तरह फेसबुक पे ऐड चलते हैं, बाकी मार्केट प्लेसेस पे ऐड चलते हैं, तो अमेज़न का अपना जो है वो एडवर्टाइजमेंट का कैंपेन मैनेजर है, जहाँ पे आप ऑन अमेज़न ट्रैफिक को कैप्चर करने के लिए, आल्दो कि अभी जो उसमें स्पॉन्सर्ड डिस्प्ले है उसमें जो है वो आ, हम डिस्प्ले डीएसपी हो गया, वो वहाँ पे ऑफ साइड अमेज़न भी टारगेट कर सकते हैं, but it's more like 90% या 95% it's about on Amazon traffic. ठीक है। <clears throat> तो ppc जो है उसका जो एक बेसिक ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि ऑन अमेज़न आपका जो ब्रांड है या आपका जो प्रोडक्ट डिटेल पेज है उसकी विजिबिलिटी को इंक्रीज किया जाए। ठीक है। अगर मैं इसमें जिस तरह हम कोई भी चीज़ देखते हैं तो उसमें पहले ऑब्जेक्टिव की बात करते हैं, तो इसका जो एक बुनियादी जो है वो आ, मकसद है <clears throat> वो है विजिबिलिटी। ख़ास तौर पे जब हम अपने जो है वो प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं तो हमारी प्रोडक्ट की जो है वो कोई विजिबिलिटी नहीं होती, हम बिल्कुल जो है वो आखिरी पेज पे ऊपर होते हैं और हमारे बहुत से कीवर्ड की जो है वो इंडेक्स भी नहीं होते। तो वहाँ पे जो है जहाँ पे आल्दो के अगर हम 2017, 18 या 19 में भी देखें तो उसमें और बड़ी टेक्निक्स थी कि जिसमें जो है ख़ास तौर पे give away, search find by, जिसमें जो है वो अमेज़न के एल्गोरिथम को मैनिपुलेट करके जो है हम अपनी विजिबिलिटी जो है वो ऐसे इंक्रीज़ करते थे और अपनी प्रोडक्ट को फर्स्ट पेज पे ले आते थे। लेकिन अगर हम प्योर ppc की बात करें तो इसमें जो है हमें अपना बेसिकली इट्स लाइक जिस तरह नीलामी होती है ना uh, किसी भी चीज़ की, उस तरह हमें बिड ऑक्शन जो है in the form of bid जो है हम अमाउंट पे करते हैं और उसकी बेस पे जो है हम अपने एड्स को या अपनी प्रोडक्ट को जो है वो रिक्वायर्ड स्पॉट्स के ऊपर दिखा पाते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम अमेज़ोन की जो है वो किसी भी मार्केट प्लेस पे जाएं तो उसमें जो है आपको डिफरेंट जो सेलर्स हैं या ब्रांड्स हैं वो जो है आपको ppc चलाते हुए नज़र आएंगे। For example silicone stretch lids की जो है वो हम एग्जांपल ले लेते हैं। तो अच्छा, इसमें ये जो अभी प्रोडक्ट अभी हम जिसको देख रहे हैं तो ये उसका ऐड चल रहा है। तो ये जिसमें भी जो है स्पॉन्सर्ड का वर्ड आ रहा होता है, it means the seller is running PPC on these products, और किस कीवर्ड के अगेंस्ट या किस टारगेट के अगेंस्ट, इस कीवर्ड के अगेंस्ट। ठीक है जी। अब ये अब ये बात की बात है कि हम इसको जो है वो प्लेसमेंट को डिटेल में बाद में देख लेंगे, लेकिन ये टॉप ऑफ सर्च की जो है वो प्लेसमेंट है जिसमें ये फोर सेलर्स जो हैं वो शो हो रहे हैं। इसके अलावा यूएस में काफ़ी जो है वो प्रोडक्ट्स मैंने ऐसी देखे जिसमें ये अप टू सिक्स जो है यहाँ तक स्पॉन्सर शो हो रहा है। तो इसके अलावा जो है इसको हम टॉप ऑफ सर्च जो है वो बोलते हैं। इसके अलावा रेस्ट ऑफ द सर्च यहाँ पे ये देखें, यहाँ पे भी जो है वो स्पॉन्सर्ड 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 आ रहा है। तो ये भी जो है वो ppc ही सेलर्स चला रहे हैं, लेकिन ये रेस्ट ऑफ द सर्च में आता है। इसके अलावा अगर जो है आ, हम किसी भी जो है वो सेलर्स को क्लिक करके अगर उसके प्रोडक्ट डिटेल पेज हो, मैंने इसके स्पॉन्सर्ड ऐड पे क्लिक कर दिया, आल्दो कि मैं नहीं करता क्योंकि अब उसको कॉस्ट आ जाएगी। ठीक है। <clears throat> तो जब हम किसी भी जो है वो प्रोडक्ट डिटेल पेज पे आते हैं तो वहाँ पे आ, भी जो है हमें डिफरेंट जो कंपेटिटर्स हैं वो अपनी प्रोडक्ट को या दूसरों की प्रोडक्ट को टारगेट करते हुए नज़र आते हैं। ठीक है। अब यहाँ पे ये हम इसके प्रोडक्ट डिटेल पेज पे आए तो यहाँ पे जो है ये भाई साहब इसको टारगेट कर रहे हैं वाया ppc, ये उनका स्पॉन्सर्ड ऐड है। ठीक है। इसके अलावा जो है ये product related to this item, ये एक ये देखें पेज वन ऑफ फोर्टी वन, मतलब ये तकरीबन फोर्टी वन पेजेस तक जो है वो यहाँ पे ppc की एक लाइन लगी हुई है, जो डिफरेंट सेलर्स जो हैं वो समहाउ इस इस पीडीपी को टारगेट कर रहे हैं। ठीक है। अच्छा, तो इसके अलावा <clears throat> यहाँ पे भी जो है आपको स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट की डिफरेंट जो है वो लेयर्स नज़र आ रही हैं।
अब ये देखें, ये भी जो है वो स्पॉन्सर्ड ब्रांड, आल्दो कि हम इसको बाद में डिटेल में चेक करें कि, कि जो डिफरेंट एड टाइप्स हैं कहाँ कहाँ पे जो है आप शो करा रहे होते हैं। इसके अलावा जो है ये रिव्यूज़ एंड रेटिंग है, उसके साथ भी जो है वो आ, एक ऐड जो है वो शो हो रहा है। तो बात जो है वो कहने का मकसद ये है कि your internet connection is unstable. अच्छा, मुझे चैट में बताएं कि आवाज़ क्लियर है, क्योंकि मुझे अभी सिग्नल आ रहे हैं कि नेट जो है वो वीक है।
जी जी आज तो सबसे ज़्यादा क्लियर है मेरा ख्याल है।
जी आवाज़ भाई आवाज़ सही आ रही है Rameez भाई।
ओके जी, thank you. अच्छा, इसमें जो है वो आ, हम चूँकि ऑब्जेक्टिव की बात कर रहे थे और इसकी इम्पोर्टेंस की बात कर रहे थे, तो आप इसकी जो है वो इम्पोर्टेंस का आइडिया तो यहीं पे लगा सकते हैं कि देखें ये जो अमेज़न का फर्स्ट पेज है ना, it is very important real estate, ठीक है। या क्योंकि जो ख़ासतौर पे हमने मार्केट डेप्थ की भी बात की थी, तो हमने देखा था कि या तो किसी निश में पांच सेलर, टॉप के पांच सेलर कमा रहे होते हैं या दस कमा रहे होते हैं, fifteen, depending upon the niche and search volume and demand like that, ठीक है। तो यहाँ पे first page which is very important real estate, और उसकी जो ये टॉप यहाँ पे जो है वो आ, आप यूँ समझ लें कि जो एक आ, एक एलीट किस्म का बायर यहाँ पे आता है, जो टॉप ऑफ सर्च पे अक्सर लोग जो बाई कर जाते हैं ना, which don't bother to click here and there, तो वो यहाँ से टॉप से ही आके जो है देखा, दो चार प्रोडक्ट्स कंपेयर किए और निकल गए। तो कुछ होते हैं जी जिन्होंने कुछ सेंट्स भी वो कुछ कस्टमर्स की टाइप्स होती है ना, कस्टमर बिहेवियर होता है, तो कुछ होते हैं जो सेकंड पेज पे भी जाते हैं, फिर फर्स्ट पेज पे आते हैं, टॉप ऑफ सर्च पे भी चेक करते हैं, वो दस बारह लिस्टिंग्स को चेक करने के बाद जो है वो चीज़ बाई करते हैं। तो वो एक अप, वो एक अलहदा कस्टमर बिहेवियर है। लेकिन बात हो रही है एक इम्पोर्टेंट रियल स्टेट की, और वो अमेज़न ने किसको दी हुई है? ppc को दी हुई है कि जो स्पॉन्सर्ड एड चला रहे हैं या जो ppc चला रहे हैं उनको अमेज़न ने ये टॉप की पोजीशंस दी हुई हैं कि आप यहाँ पे आके बैठ जाएं। बस ऑफ कोर्स इसमें जो टॉप के स्पॉट्स हैं उनकी कॉस्ट भी ज़्यादा होती है, और जो रेस्ट ऑफ सर्च है या प्रोडक्ट डिटेल पेजेस हैं उनकी कॉस्ट भी कम होती है, या जिसको अभी हम देखेंगे कि KPIs के फॉर्म में। तो इवन जैसे मैंने आपको बताया कि कुछ केसेस में तो अमेज़न अप टू सिक्स ये जो है जो फर्स्ट स्पॉट्स है वहाँ तक स्पॉन्सर्ड दिखा रहा है। तो it's not you know I mean ये कोई इतनी मामूली बात नहीं है कि इसमें अमेज़न जो है ऑर्गेनिक लिस्टिंग्स को मतलब यहाँ पे अगर आपकी छः पहले जो है वो स्पॉन्सर्ड आ गए तो ऑर्गेनिक तो एक किस्म के सातवें नंबर पे शो हो रहा है। <clears throat> तो इन दी एंड जीतेगा वही जो कि इन स्पॉट्स को जो है वो यूटिलाइज करना जानता है या ऑन अमेज़न ट्रैफिक को एक जो है वो बेहतरीन वे में कैप्चर करना जानता है, वही जो है उसके जो चांसेस ऑफ सर्वाइवल हैं वो ज़्यादा हैं एज़ कंपेयर टू कि जो लिस्ट एंड प्रे वाला मेथड है या जो समझते हैं कि ये बिल्कुल ही शायद ऑटोमेशन पे चलता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, तो उसके लिए एफ पी ए में ख़ासतौर पे पी एल में सर्वाइव करने के लिए Amazon PPC is जितनी अब इम्पोर्टेंट है शायद पास्ट में इतनी इम्पोर्टेंस नहीं थी। उसकी वजह शायद ये भी है कि अमेज़न का जो है वो एक किस्म का एक मैक्सिमम रेवेन्यू भी जो है वो एड से आता है। ठीक है, because you pay to Amazon so he shows your ads on top spots, तो उसका अच्छा खासा जो है वो रेवेन्यू का चंक एड से आता है, तो वो उसमें उस वो भी अपने बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें देख रहे हैं। तो एनी हाउ ये जो है वो एक शॉर्ट सा ऑब्जेक्टिव था कि ppc का मकसद क्या है और ये क्यों जो है वो इम्पोर्टेंट है। अच्छा, इसको हम कहाँ से एक्सेस कर रहे होते हैं या हम अपने एड्स कहाँ पे चला रहे होते हैं? तो जहाँ जैसे कि मेन सेलर सेंट्रल में बाकी जो है वो डिफरेंट टैब्स हैं, तो एक जो है वो डेडिकेटेड टैब है इसका कैंपेन मैनेजर का। अच्छा, कैंपेन मैनेजर में आके जो है आप जितनी भी ppc के रिलेटेड मामलात हैं वो यहीं पे देखते हैं। ठीक है, अब हमारा जो है वो ऐसे समझे कि एंड ऑफ द कोर्स ये कंसोल होगा, हम या कुछ एंड पे जो रिपोर्ट्स वगैरह के ऑडिट के सेशंस होंगे वो एक्सेल के साथ हम खेल रहे होंगे या फिर यहाँ पे कैंपेन मैनेजर में खेल रहे होंगे। अच्छा, तो ये जो है बेसिकली कैंपेन मैनेजर का मेन इंटरफेस है, जिसके अंदर <clears throat> अब ये जो है ऑल्दो असल में ये अच्छा <clears throat> चैट में किसका मैसेज आया हुआ है? ओके जी, अच्छा, तो इसमें जो हम बेसिक जो है वो बात कर रहे थे KPIs की, की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स, कि हम कैसे जो है अपनी ppc कैंपेन्स को मेजर कर रहे होते हैं। तो आ, कुछ बेसिक सी चीज़ें हैं, आज उसको जो है वो डिस्कस कर लेते हैं कि फॉर एग्जांपल हम जो है देख रहे होते हैं कि हमारा जो ऐड है, फॉर एग्जांपल ये जैसे हमने देखा, फॉर एग्जांपल ये जो आ, हमारा ब्रांड है, अगर हमने इस कीवर्ड के ऊपर ppc चलाई है तो हम ये देखना चाहते हैं कि कितने जो है दफ़ा हमारा ऐड दिखाया गया, और हम ये देखते हैं कि कितने लोगों ने उसको क्लिक किया, और फिर हमें ये भी देखना होता है कि कितने लोगों ने उसको बाई किया, ठीक है। और फिर हमने ये भी देखना होता है कि हमारा ओवरऑल जो है बाइंग का रेट क्या है, क्लिकिंग, क्लिक थ्रू रेट क्या है। तो ये सारे जो है वो एक बेसिक KPIs हैं <clears throat> किसी भी जो है वो एडवर्टाइजिंग कंसोल के। तो हम यहीं से स्टार्ट कर लेते हैं। अच्छा, सबसे बुनियादी चीज़ के इम्प्रेशन, ठीक है। इम्प्रेशन ये बताता है कि आपका जो ऐड है वो कितनी बार कस्टमर को दिखाया गया, ठीक है। How many times ads shown to customer, ठीक है। फॉर एग्जांपल एक जो है वो सर्च टर्म है सिलिकॉन स्ट्रेच लिड, उसमें अगर एक इम्प्रेशन है तो बस इसका मतलब ये है कि एक दफ़ा जो है ये ऐड दिखाया गया। अब इसमें एक और चीज़ ये होती है, अब लाजमी नहीं है कि आपके जो इम्प्रेशन है, ठीक है, वो वो कस्टमर की आंख से गुजरा हो। दिस इज़ इम्पोर्टेंट। एक होता है व्यूएबल इम्प्रेशन, इसको भी जो है मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। व्यूएबल इम्प्रेशन जो है वो ये है कि कितनी दफ़ा लोगों ने उसको देखा है। उसकी वजह यह है, अगर मैं आपको अमेज़न कंसोल से ही जो है वो एक एग्जांपल दूं, फॉर एग्जांपल ये हमारी लिस्ट है, इसके हम प्रोडक्ट डिटेल पेज पे जाते हैं। अब फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि सिलिकॉन स्ट्रेच लिड्स जो है, इसमें प्रोडक्ट डिटेल पेज पे हो सकता है कि जब हमारी इस प्रोडक्ट पे कोई क्लिक करे स्पॉन्सर प्रोडक्ट पे और यहाँ पे आए तो अमेज़न का जो हेलो जी जी अच्छा, तो अब यहाँ पे देखा है ये पेज वन ऑफ फोर्टी वन जो है, इसका मतलब है कि फोर्टी वन पेजेस तक ये स्पॉन्सर्ड एड चल रहे हैं। लेकिन अगर मैं फॉर एग्जांपल मैं एक बायर हूँ तो मुझे कितने एड्स नजर आ रहे हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। So basically this six are the viewable impression, but all those uh, uh, ads which are there at page two like these, but I have not uh, gone through the page two, तो ये व्यूएबल इम्प्रेशन नहीं होगा। व्यूएबल इम्प्रेशन वो है कि जो मेरी विंडो पे या मेरे सामने आए हैं, मेरी आंखों के सामने है, मैंने उसको देख लिया। बस कि इसके अलावा जो फोर्टी वन है ना, अमेज़न उसको भी कहेगा कि मैंने आपको इम्प्रेशन दिया है। इवन जो 41 पेज पे ऐड पड़ा होगा ना, उसको भी बोलेगा कि मैंने आपको इस कीवर्ड के अगेंस्ट इम्प्रेशन दिया है, ठीक है। तो there is a difference between impression and viewable impression. अगर आपका एक कीवर्ड के अगेंस्ट 10 इंप्रेशन आए हैं तो इट डजेंट मीन कि 10 बार कस्टमर की आंखों से वो गुजरा है, ठीक है। व्यूएबल इंप्रेशन ये है कि How many times customer saw your ad, ठीक है। इसको हो सकता है कि दस बार दिखाया गया और एक दफ़ा जो है वो कस्टमर की आंखों से गुजरा हो, बाकी वो किसी ऐसी जगह पे छुपा हुआ हो जहाँ पे वो कस्टमर बॉदर भी ना करता हो जाना, ठीक है। तो इसी वजह से आ, जो है आ, जो एड स्पॉट की इम्पोर्टेंस है ना वो बड़ी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। कुछ एड स्पॉट जो होते हैं वो हाई वैल्यू एड स्पॉट्स होते हैं जहाँ पे व्यूएबल इंप्रेशन ज़्यादा होते हैं। जैसे कि जो टॉप ऑफ सर्च है, top of search, this is a high value ad spot. यहाँ पे जो लोग, यहाँ पे जो इंप्रेशन आता है these are the viewable impression, ठीक है। लेकिन जो प्रोडक्ट डिटेल पेजेस पे इंप्रेशन आ रहे होते हैं वो basically mostly low value ad spots होते हैं। इसलिए आप अक्सर सुनते होंगे कि जी वो जो ब्रॉड की कैंपेन्स हमने लो बिड पे चला दी, आ, तो उस पे जो है बड़ी चीप कन्वर्जन आती हैं। नो डाउट जो ब्रॉड की कैंपेन्स होती हैं लो बिड पे उस पर बड़ी जो है चीप कन्वर्जन आती हैं, लेकिन उस पर इम्प्रेशन बहुत ज़्यादा होते हैं और जो है वो क्लिक्स कम होती हैं, क्योंकि आपका जो है जो अमेज़न जहाँ पे उन एड्स को दिखाता है those spots are the low value ad spots, ठीक है। इसका मतलब यह है कि बहुत कम लोग वहाँ तक जाना बॉदर करते हैं, लेकिन चूंकि वो लो वैल्यू एड स्पॉट्स होते हैं तो वहाँ पे जो बिड है, ठीक है, वो भी बहुत कम होती है। और अगर उस बिड के, उस क्लिक के अगेंस्ट आपको अगर सेल आ जाती है तो that is called cheap conversion, ठीक है। वो चीप कन्वर्जन पे भी हम बात करेंगे। अच्छा, ये इम्प्रेशन हो गया। इससे भी पहले जो है हम एक चीज़ पे बात कर लें जो कि वो है बिड। अब बिड क्या है? It is the amount you offer, amount you offer to <clears throat> get shown और समथिंग लाइक दैट। अच्छा, इसमें कोई ज़्यादा लिंग्विस्टिक्स बैठे हैं ऑडियंस में तो माइंड ना कीजिएगा कि इंग्लिश कैसी है, बस यह है कि आप चीज़ें समझ लें, ठीक है। अच्छा, amount you offer to get shown, bid जो है वो बेसिकली ये एक किस्म की जो अमेज़न का जो ये रियल स्टेट है, चाहे वो फर्स्ट पेज से लेके एंड पेज तक, ये एक किस्म की नीलामी है, जिस ऑक्शन होती है ना नीलामी के आप कहते हैं कि अब अमेज़न ने ये जो है वो फॉर एग्जांपल हम टॉप स्पॉट की एग्जांपल लें, अमेज़न ये कहता है कि देखें ये जो इम्पोर्टेंट स्पॉट्स हैं ये मैंने किसी बंदे को देनी है, किसी सेलर को देनी है, और ये मैं उनको दूंगा जो इसकी अमाउंट पे करेंगे। <clears throat> और अमेज़न ये कहता है कि मैं नहीं बोलूँगा आपको कि इसकी इस इस जगह पे शो होने की वैल्यू या अमाउंट कितनी है, बिड कितनी है, इस जगह पे शो, ये आप लोग खुद डिसाइड करेंगे। जो जितना ज़्यादा देगा मैं उसको उतनी अच्छा जो है वो एड स्पॉट दूंगा, ठीक है। तो ये बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से तो उनकी अच्छी स्ट्रेटजी है, ठीक है। तो अब चूंकि हर सेलर ये चाहता है कि जी मैं टॉप स्पॉट्स पे शो हूँ, मैं हाई वैल्यू एड स्पॉट्स पे शो हूँ, तो ये जितना जो है वो <clears throat> अमाउंट ज़्यादा देते जाएंगे। फॉर एग्जांपल अमेज़न, ये फॉर एग्जांपल ये जो सेकंड नंबर पे है, इसने बोला होगा कि जी मैं यहाँ पे शो होने के लिए, मैं टॉप स्पॉट पे शो होने के लिए एक डॉलर देता हूँ या एक पाउंड देता हूँ, लेकिन जो ये ब्रांड है, हमारा जो ब्रांड है स्लाइडरो, इन्होंने बिड रख दी होगी one point zero two, something higher than one pound. तो अब अमेज़न ने कहा कि जो है आप दोनों ही जो है वो देखें टू एटी फोर रिव्यूज़ के साथ हैं, टू एट, मतलब आप दोनों ही जो है वो एक जैसी आपकी औकात है, आपकी हिस्ट्री सेम है, आप दोनों ही एज सेम है, आपके चीज़ भी आप सेम बेच रहे हैं, तो मैं उसको दूंगा जो मुझे बिड ज़्यादा दे रहा है, जो मुझे पैसा ज़्यादा दे रहा है, ठीक है। तो ये पहले नंबर पे आ जाएगा, ये दूसरे नंबर पे आ जाएगा। कल को ये इसको गुस्सा आता है और ये जो है बिड दो कर देता है, तो ये दूसरे पहले पे आ जाएगा और ये भाई साहब यहाँ से उठ के सेकंड पे आ जाएंगे। तो ये बेसिकली यहाँ पे हो रही है, अमेज़न एक किस्म की नीलामी करा रहा होता है कि जो ज़्यादा पे करेगा उसको मैं ज़्यादा दूंगा। Although there is there are different factors, age is बहुत फैक्टर है, और इसके अलावा कन्वर्जन रेट जो अभी हम बाद में बात करेंगे, which is very very important. अगर आप अब अगर जो है आप जो है अमेज़न को यहाँ पे हो सकता है एक पाउंड की बिड चल रही हो, लेकिन अगर आप अमेज़न को चार पाउंड भी दें ना और अमेज़न को पता हो कि आप यहाँ पे कन्वर्ट नहीं होते, तो अमेज़न आपको इंप्रेशन नहीं देगा। Doesn't matter how much you are willing to pay, ठीक है। So it's not always about bid. उसकी वजह यह है कि अमेज़न जो है वो कस्टमर सेंट्रिक प्लेटफॉर्म भी है। अमेज़न सिर्फ uh, ये नहीं है कि उसने सिर्फ अपनी ही रेवेन्यू जो है वो <clears throat> एड से रेवेन्यू जनरेट करना है, बल्कि उसने अपने कस्टमर को भी देखना है। अगर एक प्रोडक्ट पे एक बीस कस्टमर आए हैं और किसी ने सेल नहीं ली और दूसरे उसके साथ जो बैठे हैं भाई साहब उस पर हर दूसरा तीसरा कस्टमर क्लिक हो रहा है, तो अमेज़न उसको जो है वो लो बिड पे शो कराएगा और जो बीस क्लिक पे भी कन्वर्ट नहीं हुआ वो हो सकता है टू टाइम्स हाई बिड भी दे तो अमेज़न उसको इंप्रेशन नहीं देगा वहाँ पे, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा जो है वो आ, हमारा जो एक मेन फैक्टर है या के पी आई है वो है सी टी आर का, ठीक है। अब सी टी आर क्या है? आ, वो है <clears throat> जिसको हम यूं कह लें कि चलें क्लिक अच्छा, क्लिक थ्रू रेट के जब ऐड ये दिखाया गया तो उसमें से कितने लोगों ने जो है वो आप के ऐड पे जो है वो इंटरेस्ट शो किया या उन पे क्लिक किया। तो इसको अगर हम न्यूमेरिकली जो है वो डिफाइन करने की कोशिश करें तो we can say C T R is clicks divide by impressions. ठीक है, अगर आपका जो है वो एड जो है वो हंड्रेड टाइम्स दिखाया गया और उस पर एक क्लिक आई तो it's basically one divide by hundred, it's basically in the form of percentage, so हम इसको जो है वो मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड कर देंगे। तो ये बेसिकली जो है in the end hundred sorry one percent का जो है इसका सी टी आर होगा। जब एक हंड्रेड इम्प्रेशन पे एक क्लिक आएगी तो सी टी आर कितना हो गया, वन परसेंट। अच्छा, इसमें uh, और किसी प्रोडक्ट का सी टी आर होना क्या चाहिए, इट इज़ वेरी सब्जेक्टिव। मतलब एक प्रोडक्ट है या एक कीवर्ड है उसका डिफरेंट सी टी आर है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन परसेंट भी हो सकता है, वन परसेंट भी हो सकता है, even it can be ten percent और समथिंग लाइक दैट। तो which is a good number to have, क्योंकि हम के पी आईज़ की बात कर रहे हैं ना, के की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स की, तो कौन सा सी टी आर जो है वो हाई पर, अच्छी परफॉर्मेंस को शो करेगा, कौन सा सी टी आर जो है वो बैड परफॉर्मेंस को शो करेगा। तो इट इज़ बेसिकली सब्जेक्टिव, ये प्रोडक्ट टू प्रोडक्ट डिपेंड करता है, निश टू निश डिपेंड करता है, और ख़ास तौर पे सेलिंग प्राइस पे ये बहुत ज़्यादा जो है वो आ, वो कर रहा होता है। अब आम तौर पे आ, जिस प्रोडक्ट के अंदर जो है वो वेरिएशंस नहीं होती और मल्टीपल ऑप्शंस बायर्स के पास नहीं होते, तो जो वन परसेंट है ना, it is considered to be good C T R. ठीक है, लेकिन जहाँ पे वेरिएशंस होती हैं, जैसे हमने जो है वो डुए कवर की एग्जांपल ली थी, डुए कवर के अंदर there are different sizes, there are different colours, there are different materials, so buyer has a lot of options to click. तो वहाँ पे इन वेरिएशंस जो है वो ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो से लेके ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो परसेंट ठीक है, वहाँ पे पॉइंट थ्री से पॉइंट फाइव परसेंट तक भी जो है वो आ, काम चल सकता है। अच्छा, इस पे ऑफ कोर्स अभी हम खैर वो आ, इसी सेशन में या अगले सेशन में जब हम प्लेसमेंट्स की बात करेंगे तो डिफरेंट प्लेसमेंट के ऊपर डिफरेंट सीटीआर होता है, ठीक है। It can be different as product detail pages, it can be different at top of search. अच्छा, आ, इसके अलावा जो है वो हमारे पास एक जो की फैक्टर है that is conversion rate. What is a conversion rate? It is basically clicks divide by sorry uh, orders, orders divide by clicks. Uh, अगर जो है uh, दस लोगों ने क्लिक किया, ठीक है, uh, दस लोगों ने क्लिक किया और एक बंदे ने जो है उसको बाई किया, ठीक है, तो that is basically ten percent. यहाँ पे भी जो है वो परसेंटेज हंड्रेड के साथ आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ऑर्डर्स डिवाइड बाई क्लिक्स कि कितनी क्लिक्स के अगेंस्ट जो है वो एक ऑर्डर आया, that is a conversion rate. और अब अगर दस क्लिक के बाद एक आ रहा है तो टेन परसेंट। अब जो टिपिकल जो अमेज़न का कन्वर्जन रेट है वो दस परसेंट ही है, ठीक है। टिपिकल अमेज़न की जो प्रोडक्ट है उसका कन्वर्जन रेट टेन परसेंट ही है, but again it is very much subjective, ठीक है। ख़ास तौर पे ये सेलिंग प्राइस पे बहुत ज़्यादा मैटर करता है। For low selling price, for low selling price जो है, जो सीटीआर आपको, जो कन्वर्जन रेट <clears throat> आपको बचा सकता है ना, वो अच्छी इन टर्म ऑफ जो है वो बेसिकली एक अच्छी कॉज के लिए या अच्छी रैंकिंग के लिए वो बेसिकली होना चाहिए आपका जो है वो तकरीबन फिफ्टीन से थर्टी थ्री या I can say forty percent, ठीक है, लो सेलिंग प्राइस के ऊपर। अच्छा, इसकी अभी मैं आपको रिसेंट एग्जांपल दूं, अभी रिसेंट तो नहीं है खैर, इसको इट्स अबाउट टू मंथ, दो महीने हो गए हमने एक प्रोडक्ट लॉन्च की थी और वो प्रोडक्ट हमने लॉन्च की थी टू पॉइंट फोर नाइन के ऊपर, ठीक है। उसकी सेलिंग प्राइस थी टू पॉइंट फोर नाइन। अब वहाँ पे I can not assume a ten percent conversion rate, ठीक है। वहाँ पे अगर मैं टेन परसेंट का कन्वर्जन रेट अज्यूम करता ना और मज़े की बात है वहाँ पे जो बिड आ रही थी एग्जैक्ट के अंदर वो आ रही थी पॉइंट नाइन ज़ीरो की, ठीक है। तो अगर मैं दस क्लिक के ऊपर जो है ना वो एक आर्डर वो समझता तो इसका मतलब ये है कि मुझे तकरीबन वो four hundred to five hundred percent ACoS होती, ठीक है, या हाँ समथिंग लाइक दैट। तो इतनी हाई एकॉस तो मैं तो नहीं अफोर्ड कर सकता। तो वहाँ पे जो लो सेलिंग प्राइस आपके आइटम्स होते हैं वहाँ पे आपका कन्वर्जन रेट भी हाई होता है। अभी जिस प्राइस की मैं आपको बात कर रहा हूँ, अभी खैर वो टू पॉइंट फोर नाइन पे हमने लॉन्च की थी, now it's selling at two point nine nine, और उसका जो है कन्वर्जन रेट अभी चल रहा है थर्टी थ्री के अराउंड, ठीक है, थर्टी टू थर्टी फाइव इसी दरमियान उसका कन्वर्जन रेट रहता है। और उसकी जो आ, पहले जो टू पॉइंट फोर नाइन पे एकॉस थी वो फोर्टी सेवन परसेंट चल रही थी, अभी जो है वो चल रही है थर्टी सेवन परसेंट, ठीक है। जब हमने टू पॉइंट फोर नाइन से टू पॉइंट नाइन नाइन किया तो एकॉस जो है वो फोर्टी सेवन, तो even at two point four nine selling price ACoS जो है, अभी खैर हम एकॉस को भी देख लेते हैं, वो थी फोर्टी सेवन परसेंट। तो why forty seven percent? Because conversion rate was not ten percent, it was around thirty three percent. Ten percent conversion rate के साथ तो वो बहुत ज़्यादा शूट कर जाती, ठीक है। तो कन्वर्जन रेट मैटर्स। और जब आपकी जो है ना आ, अब ये जो है ना ये जो आ, आपको मैं टेन परसेंट की एग्जांपल दूँ, it's it's good to have like six से ट्वेंटी या ट्वेंटी फाइव पाउंड या डॉलर, इसकी जो प्रोडक्ट्स हैं ना, इवन सिक्स सिक्स भी कम है, इसमें समथिंग सेवन या इसके ऊपर जो है उस पर कन्वर्जन रेट जो है वो दस होना चाहिए, ठीक है। आ, लेकिन जैसे जैसे आपकी सेलिंग प्राइस इंक्रीज कर जाती है, लाइक आप जो है वो साठ सत्तर डॉलर की या एक सौ हंड्रेड मतलब हंड्रेड डॉलर की हंड्रेड पाउंड की कोई प्रोडक्ट बेच रहे हैं, तो उस पर तो आपका कन्वर्जन रेट बहुत कम है। और इवन आपको मैं टेक्सटाइल की प्रोडक्ट्स का कन्वर्जन रेट बताऊं तो it's around five to six percent. सारी की नहीं बात कर रहा, कुछ आ, कोई बात कर रहा हूँ, वो मतलब कुछ कीवर्ड्स के फाइव टू सिक्स चल रहा है और जो टॉप के कीवर्ड्स हैं वहाँ पे एट नाइन परसेंट चल रहा है, और वहाँ पे प्राइस भी ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव के अराउंड है। तो why the conversion rate is low? Because buyer has a lot of option to choose, ठीक है। जब भी किसी निश के अंदर, ये आप जो है बेंचमार्क याद रखिएगा, जब भी किसी निश के अंदर जो है वो वेरिएशन ज़्यादा होंगी या अवेलेबल ऑप्शंस टू चूज ज़्यादा होंगे तो वहाँ पे C T R and conversion rate both will be very less. इसलिए जब ख़ासतौर पे टिपिकली इसी के अंदर जब प्रोडक्ट वो की जाती है तो उसमें कहा जाता है कि जी अक्रॉस दी पेज जो है वो कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, सेम डिज़ाइन सेल हो रहा हो या आई मीन सेम यूटिलिटी जो है वो अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटी सेवेंटी परसेंट हो रही हो। उसकी वजह यही होती है कि वहाँ पे कन्वर्जन अच्छी होती है आपकी, ठीक है। बायर्स के पास ऑप्शंस कम होते हैं तो वो ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होता।
अच्छा, इसके अलावा जो है वो हम सब की पसंदीदा जो है वो या जो बेसिकली हमारा क्लाइंट है या उसको सिर्फ एक कॉज ही नज़र आ रही होती है, पूरी प्राइवेट लेबल के अंदर की जो ppc है उसमें सिर्फ उसको एक कॉज ही नज़र आती है, बाकी चीज़ें उसको नहीं नज़र आती। आ, अच्छा, <clears throat> कॉज क्या है? Basically it is a spend divide by sale, और it's is basically percentage form, spend divide by ppc sale. अगर मैं इसको स्पॉन्सर्ड सेल कहूँ तो वो जो है ज़्यादा uh, जो है वो इम्पोर्टेंट है। अच्छा, इसमें <clears throat> ओके मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड के एक जो है आ, अब एकास जो है वो कीवर्ड की भी होती है, एकास जो है वो कैंपेन की भी होती है, एकास आपके होल अकाउंट की भी होती है, ठीक है। तो जब हम ऑप्टिमाइजेशन की बात करते हैं तो हमें तो बहुत ही फाइन जो है लाइंस में चीज़ें जाके देखनी होती है, तो हम तो कीवर्ड लेवल के ऊपर या टारगेट लेवल के ऊपर जो है वो चीज़ें जो है वो देख रहे होते हैं, तो वहाँ पे कीवर्ड की एक कॉज मैटर कर रही होती है। लेकिन ओवरऑल जो अकाउंट की परफॉर्मेंस है या ppc की परफॉर्मेंस वो जो है आपकी ओवरऑल जो अकाउंट का एकॉज है वो वो करता है कि आपका जो ppc का स्पेंड है उसके अगेंस्ट ppc की सेल कितनी हुई, दैट इज बेसिकली एकॉज। अच्छा अच्छा, अब जैसे हमने सीटीआर और कन्वर्जन रेट के जो है वो बेंचमार्क की बात की, तो what should be the ACoS? तो पहली बात यह है कि there is not an absolute answer to this question कि what should be the ACoS. उसकी वजह यह है कि आपकी जो एकॉज है वो हमेशा ऑब्जेक्टिव पे डिपेंड करेगी, ठीक है। आप यूँ समझ लें कि जो गुड एकॉज है वो depends on objective of ppc, कि आपकी जो एड्स हैं वो किस ऑब्जेक्टिव के तहत चल रहे हैं, ठीक है। आ, अच्छा, जहाँ पे हमने इस पे ऑब्जेक्टिव की बात की थी ना, इस पे मैं फर्दर जो है वो इसको अगर ब्रेक डाउन करूँ कि कौन कौन सी विजिबिलिटी तो है, लेकिन किस पॉइंट ऑफ व्यू से विजिबिलिटी, रैंकिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से विजिबिलिटी, ठीक है, और स्केलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से विजिबिलिटी, या फिर अवेयरनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से विजिबिलिटी, ठीक है।
जो हमारी प्राइवेट लेबल की जो प्रोडक्ट होती है वो डिफरेंट स्टेजेस ऑफ लाइफ से गुजरती है। जब भी, भी वो आई I mean mean, उसकी लिस्ट लाइव होती है तो हमारी जो पहली कोशिश होती है कि उस प्रोडक्ट को ऑर्गेनिकली रैंक किया जाए at as many keywords as possible, ठीक है, ताकि हमें जो है वो आ, सारी ज़िंदगी वो ppc पे पैसा स्पेंड करके ना खर्च करना पड़े, बल्कि हम पहले जो एक दो महीना है उस पर लगा के उसके बाद उसका ऑर्गेनिक जूस जो है वो ले सकें और हम प्रॉफिट की तरफ आ सकें, ठीक है। तो हमारा रैंकिंग जो है ऑब्जेक्टिव होती है और रैंकिंग के अंदर जो है वो प्रॉफिटेबिलिटी नहीं देखी जाती, ठीक है। जब आप रैंकिंग फेज के होते होते हैं उस दौरान आप प्रॉफिटेबिलिटी नहीं देखी जाती। अब प्रॉफिटेबिलिटी कैसे नहीं देखी जाती? फॉर एग्जांपल आप जो है जो प्रोडक्ट जिसके ऊपर ppc चला रहे हैं उस पर जो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन है वो है थर्टी परसेंट, ठीक है। और आप कहें कि जी चूँकि मेरा ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन थर्टी परसेंट का है तो मेरी एकॉज थर्टी परसेंट से ऊपर ना जानी चाहिए, तो वो फिर जो है वो रैंकिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से that's a not a wise approach. हाँ, अगर आपका कैश फ्लो का इशू है और आप you have a proven keywords तो आप जो है वो मिनिमल बिड्स के ऊपर चला के जो है उसको छोड़ दें। लेकिन अगर आपने रैंक होना है you have to spend wisely, ठीक है। उसमें एक तो आपके डिपेंड करता है कि आपने स्पेंड करना किन कीवर्ड्स के ऊपर है, ठीक है। अगर आप वहाँ पे ऐसे कीवर्ड सेलेक्ट करेंगे जो कि आपको ब्लीड कराएं तो वो जो है basically that's also a major decision कि स्पेंड करना किन कीवर्ड्स के ऊपर है और उनको जो है फिर रैंक कैसे कराना है ppc के, दैट्स अ मेजर डिसीजन। तो पीपी अब चूँकि जो स्टार्ट में जो रैंकिंग कैंपेन्स होती हैं वहाँ पे हमारे पास जो है आप यूँ कह लें कि एक तो प्रोडक्ट की हिस्ट्री नहीं होती, एड्स एड हिस्ट्री नहीं होती, एड रैंक नहीं होता, तो हम जो है वो हाई पे करते हैं। अगर एक स्पॉट पे शो होने की जो है पुराने सेलर को एक पाउंड मिल रहा है तो मे बी हमें 1.5 पाउंड की बिड मिल रही हो वहाँ पे। Why? Because we don't have history, we are not ranked on those keyword. तो हमें अपनी कन्वर्जन को प्रूव करने के लिए अमेज़न को हमें हाई बिड देनी पड़ती है और उस पर अच्छा कन्वर्ट होना पड़ता है। तो जब आप हाई बिड देंगे, ठीक है, जब आप हाई बिड देंगे तो वहाँ पे क्या होगा कि आपकी ऑफ कोर्स जो स्पेंड है वो भी ज़्यादा होगा, तो ज़्यादा स्पेंड के अगेंस्ट आपकी सेल आ रही होती है तो आपका एकॉज भी हाई होगा। अच्छा, इसमें एक और केपीआई हम भूल गए थे, that is cost per click, ठीक है। It is basically spend divide by clicks.
ठीक, कॉस्ट पर क्लिक है ना, आई मीन स्पेंड, कि एक क्लिक के अगेंस्ट आपको कितनी कॉस्ट आ रही है। अच्छा, दो तरह की जो है वो आ, आ, जो है वो आप यूँ समझें कि बिड होती है, एक होती है कॉस्ट पर क्लिक और यू दूसरी होती है कॉस्ट पर इम्प्रेशन। ठीक है, आ, अभी Amazon Amazon ने इंट्रोड्यूस कराया हुआ है व्यूएबल इम्प्रेशन के नाम से, हम उसको देखेंगे इंशाल्लाह डिटेल में, कि जिसमें Amazon impression की बेस पे हम हमें चार्ज करता है। वैसे तो जितना भी Amazon है ऑन Amazon PPC वो CPC पे चल रही होती है। I mean when you get click on your listing then जो है Amazon आपको चार्ज करता है। बट इसके अलावा होता है कि स्पेंड पर वन के इम्प्रेशन, ठीक है, एक कॉस्ट पर इम्प्रेशन ये होता है कि एक थाउजेंड इम्प्रेशन के अगेंस्ट आपको कितना कॉस्ट करता है। ठीक है, ये CPC जो है हो सकता है यहाँ पे कॉस्ट पर क्लिक के हिसाब से वन हो, ठीक है, और यहाँ पे जो है वो कोई फोर हो। ठीक है, Amazon ये कहे कि मैं अगर आपको हज़ार इम्प्रेशन दूंगा तो आपसे इतना चार्ज करूंगा, that is basically cost per impression. और अगर Amazon कहता है कि आपकी एक क्लिक के अगेंस्ट मैं इतना चार्ज करूंगा, that is CPC। ठीक है, so these both are different. तो जो हमारी रैंकिंग की कैंपेन होती है वहाँ पे चूंकि CPC हाई होती है और हम हाई वैल्यू एड स्पॉट्स को टारगेट कर रहे होते हैं, तो डेफिनेटली हमारी एकॉज हाई होती है। It can be hundred percent, it can be eighty percent in the start, but later of course we can bring it down to you know break even point and even below that. ठीक है, अच्छा, बाद में जब हम in first one to two month जब हम रैंक हो जाते हैं तो हमारा फेज होता है स्केलिंग का, कि स्टार्ट में जिन कीवर्ड्स को हम टारगेट नहीं कर पाए थे ड्यू टू कैश फ्लो या ड्यू टू रेलिवेंसी व्हाटएवर, तो अब हम उन कीवर्ड्स को भी जो है चूँकि हम हम ब्रेक इवन पे हम आ चुके होते हैं अकाउंट में, तो हम जो है अब उनकी या समहाउ प्रॉफिट में आ चुके होते हैं, तो अब हम जो है वो स्केलिंग के कीवर्ड्स को टारगेट करते हैं। अच्छा, इसके अलावा होता है अवेयरनेस। ठीक है, कि कुछ एड्स होते हैं जो कि हम अपनी ब्रांड अवेयरनेस के लिए चलाते हैं। We are not expecting any sale from those keyword, we only want to show our ads to cold audience. ठीक है, अब ये जैसे मैंने आपको बोला ना कि यहाँ पे कॉस्ट पर इम्प्रेशन, ये जो इम्प्रेशन के लिए है ये मोस्टली हम अवेयरनेस के लिए यूज़ करते हैं, ताकि हम मेजॉरिटी को जो है वो मेजॉरिटी मैक्सिमम आवाम के सामने अपनी एड्स की रीच कर सकें। तो मोस्टली जो इम्प्रेशन बेस्ड जो कास्ट होती है that is about brand awareness, brand visibility, और जो CPC बेस कॉस्ट होती है that is mostly about conversion base, because we want sale in this case. But in impression हम बेसिकली ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस तक पहुंचना चाहते हैं कि there is some X Y Z brand which is selling something, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है इसके जो है, तो स्टार्ट में जो है वो एकॉज आपकी हो सकता है 80% एकॉज भी आपकी गुड हो, और आफ्टर वन ईयर या आफ्टर सिक्स मंथ हो सकता है आप 30% पे भी चल रहे हैं तो आपकी एकॉज जो है वो एक अच्छी एकॉज ना हो। अच्छा, एकॉज के साथ हमारा जो एक दूसरा और सबसे जो मेन जो परफॉर्मेंस की परफॉर्मेंस इंडिकेटर है वो है बेसिकली टेकॉज। अच्छा, टेकॉज क्या है? It is basically PPC spend divide by total sales, ठीक है। अभी हम एक एक जाके कैंपेन मैनेजर में भी इनको देख लेते हैं कि ये जितने भी हमने की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स जो हैं वो आ, वो किए हैं, उसमें जो है ये हम कैसे कैलकुलेट कर रहे होते हैं। अब PPC spend divide by total sale, ये जो है ये असल में ये है, आप यूँ कह लें कि इस ये वो KPI है जिसको हम प्रॉफिटेबिलिटी KPI बोलते हैं, ठीक है। किसी अकाउंट की जो है हम उसमें देखना हो कि प्रॉफिटेबल वो कितना चल रहा है, तो उसमें जो है हम टेकॉज को देख रहे होते हैं कि उसकी टेकॉज क्या चल रही है। स्टार्ट में जब हम कोई प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं तो हमारी जो है वो 80-90% जो है वो स्पॉन्सर्ड ऑर्डर्स होते हैं, but over the period of time वो 50% हो जाते हैं। फिर after one and half and two month वो 50 से भी जो PPC ऑर्डर्स हैं वो uh, कम हो जाते हैं, ऑर्गेनिक्स जो है वो उनको ज़्यादा आई मीन आने लग जाते हैं। तो जैसे जैसे <clears throat> जैसे जैसे हमारी ऑर्गेनिक रैंकिंग इम्प्रूव होती है due to these ranking campaigns, वैसे वैसे हमारी जो है टोटल सेल्स या ऑर्गेनिक सेल्स वो इंक्रीज होती हैं। तो जैसे ये आपका डिवाइडर जो है वो इंक्रीज होता जाएगा, आपकी टेकॉस जो है डिक्रीज होती जाएगी। तो जब आप अब what is the good TACoS, again this is subjective, but अगर तो फॉर एग्जांपल आप 30% को आपका जो है वो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन है और आप even after one and half और टू मंथ आपकी जो है वो टेकॉज अगर जो है वो <clears throat> I can say if it is less than twenty percent is good, ठीक है। आल्दो कि ये जितनी कम हो उतनी अच्छी है, एकॉज और टेकॉज जितनी कम हो उतनी अच्छी है, but again it is very much subjective. ऐसा नहीं है कि uh, इसमें चूँकि जब आप ppc रन कर रहे होते हैं तो उसमें जो है आपको रैंकिंग के बाद जो है <clears throat> अगर मैं इसको एक्चुअल नाम दूं स्केलिंग एंड ग्रोथ, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल आपने प्रोडक्ट जो है वो ppc से रैंक कराई, after two month now you are ranked and your TACoS is below twenty, ठीक है, या अब जो है वो अकाउंट वो एक नंबर्स के अंदर जो है वो प्रॉफिट शो कर रहा है, तो अब या तो वो आप सारा प्रॉफिट जो है वो आई मीन उसको अपने जो प्रॉफिट जो भी आप गेन कर रहे हैं उसको री इन्वेस्ट ना करें, सारा का सारा प्रॉफिट ले लें, या फिर थर्टी परसेंट इन्वेस्ट कर दें, फिफ्टी परसेंट कर दें, सेवेंटी परसेंट कर दें या हंड्रेड परसेंट कर दें। ये डिफाइन करेगा कि आपकी स्केलिंग एंड ग्रोथ कितनी फास्ट होगी, ठीक है। अगर तो आप जो है वो पीएल को या आपका जो क्लाइंट है वो प्राइवेट लेबल को जो है एक किचन इनकम के लिए लेने के लेके आया था कि चलें जी महीने के चार पाँच सौ डॉलर बनाएगा, तो फिर तो आपने जो है वो स्केलिंग पे नहीं लगाना, फिर तो आप जो है वो जब वो देने लग जाएगा प्रॉफिट तो आप उसको एक किस्म का री इन्वेस्ट करने के बजाय अपनी पॉकेट में ले जाएंगे, ठीक है। तो होगा क्या कि आफ्टर सम टाइम आपको जो वो पाँच सौ है वो पाँच सौ नहीं रहेगा। उसकी वजह यह है कि new competitors will come into the game. अब उनमें से फॉर एग्जांपल एक आप आए थे और आपके साथ एक और बंदा आया था, आपके ऑलमोस्ट सेल्स जो है वो सेम है, आप जो है वो फाइव हंड्रेड डॉलर का प्रॉफिट घर लेके जा रहे हैं और वो चले टू फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट उसका री इन्वेस्ट कर रहा है, उन कीवर्ड्स के अगेंस्ट रैंक हो रहा है जो कि I mean semi relevant keywords हैं, <clears throat> ठीक है। तो होगा क्या, उसकी जो है नंबर ऑफ सेल्स आपसे बढ़ जाएंगी, जब उसकी सेल्स बढ़ेंगी तो उसकी रिव्यू वेलोसिटी, उसकी रैंकिंग जो है वो मजीद इम्प्रूव हो जाएगी। तो after six month and after one year उसकी जो है वो रिव्यूज एंड रेटिंग आपसे कई गुना ज़्यादा होगी, वो मैक्सिमम कीवर्ड्स के ऊपर रैंक होगा, वो उसकी अब वो प्रॉफिट भी फाइव हंड्रेड नहीं जनरेट कर रहा होगा, अब कुछ ज़्यादा कर रहा होगा, बिकॉज जब रेवेन्यू इंक्रीज होगा एट सेम ग्रॉस प्रॉफिट।
तो उसका क्या होगा कि जो ओवरऑल नेट प्रॉफिट है वो भी इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। क्यों? उसकी वजह यह है कि उसने री इन्वेस्ट किया ज़्यादा से ज़्यादा स्केलिंग एंड ग्रोथ के ऊपर। तो टेकॉस भी आल्दो के जो है वो बिलो ट्वेंटी परसेंट रहे, लेकिन अगर आप जो है वो बहुत ज़्यादा स्केलिंग के ऊपर स्पेंड करते हैं तो आपकी टेकॉस जो है वो इसमें जो है आइडियली अगर मैं बात करूं after after ranking ideally it should come under ten percent, ठीक है। इसको आइडियली जो है वो दस परसेंट से नीचे आ जाना चाहिए, बट इन रियल टाइम ऐसा अक्सर नहीं होता। उसकी वजह क्या है? बिकॉज स्केलिंग एंड ग्रोथ, ठीक है। बहुत कीवर्ड रिसर्च में हमने हमने हाईली रेलिवेंट कीवर्ड्स को देखा था, लेकिन हमने कुछ इंटेंट बेस्ड कीवर्ड्स को जो है तो देखा था, लेकिन सेमी रेलिवेंट कीवर्ड्स को हमने नहीं देखा था, जहाँ पे हमारी कन्वर्जन रेट तो कम होगी लेकिन सेल्स आ सकती हैं। तो बाद में जो है जब हम उनके ऊपर स्पेंड करते हैं तो हमारी एकॉस भी जो है वो ब्रेक इवन से ऊपर ही रहती है और टेकॉस भी जो है वो ट्वेंटी के अराउंड घूमती रहती है, ठीक है, fifteen to twenty, fifteen to twenty. Why? Because we are spending on scaling and growth. So again, there is not any uh, absolute answer that what should be the good TACoS. Uh, it depends upon the objective. Uh, 20 से ऊपर नहीं होनी चाहिए, बट स्टिल कितनी नीचे होनी चाहिए ये आपको जो है वो डिपेंड करता है कि आप सेल्स एंड ग्रोथ के ऊपर कितना पैसा लगा रहे हैं। अच्छा जी, इसके अलावा जो है वो एक की परफॉर्मेंस इंडिकेटर है, that is return and ad spend, ठीक है, कि आपने जो है वो एक डॉलर लगा के कमाया कितना है, that is a ROAS, जिसमें आप कह सकते हैं कि it is a PPC sale divide by PPC spend. तो uh, अब इसमें जो है uh, ये एक ही बेसिकली एक सिक्के के जो है वो दो रुख हैं, एकॉस एंड रोएज। अगर तो आप किसी डिजिटल मार्केटर के साथ कभी डिस्कशन करें ना, तो उसमें वो अक्सर रोएज में बात करेगा आपसे, ठीक है। उसको जो है वो रोएज समझ आती है कि रिटर्न एंड एड स्पेंड के आपने एक डॉलर लगा के कमाया कितना है, ठीक है। लेकिन ppc में हम ज़्यादातर जो है वो एकॉस सेंट्रिक ही होते हैं और हम चीज़ों को एकॉस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए। लेकिन <clears throat> इसमें जो आ, अगर आप किसी प्रोफेशनली जो है वो डिजिटल मार्केटर से मिले, वो रो एज जो है उसका जो एल्गोरिथम है वो रो एज के लिहाज से जो है वो फिट होता है। न्यूमेरिकली तो जो है वो अगर देखा जाए तो ये एक दूसरे के रेसिप्रोकल ही हैं। रेसिप्रोकल अगर आप में से थोड़ा बहुत मैथमेटिक्स बैकग्राउंड के बैठे हैं तो कोई भी चीज़ रेसिप्रोकल तब होती है जब उनका मल्टीप्लाइकेशन मल्टीपल जो है वो वन के इक्वल होता है। इट मीन्स के जो हासिल ज़रब है एकॉज का क्यों? ओके एकॉज और जो रो एज का जो है वो मल्टीप्लायर है वो हमेशा वन के इक्वल होगा। सो इट्स बेसिकली ये दोनों क्या हैं, एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं। <clears throat> ठीक है जी। इट मीन्स कि हमेशा एकॉज और रो एज का मल्टीपल हमेशा वन के इक्वल होगा। या अच्छा, ये चीज़ें मैं आपको क्यों बता रहा हूँ guys, this is very much important. बहुत से लोगों को जो है वो ये मैथमेटिकली चीज़ों को इतना वो नहीं होता। ये ख़ासतौर पे अगर आप किसी गोरे क्लाइंट्स के साथ या एजेंसियों के साथ आ, काम करेंगे तो ये चीज़ें बड़ी मैटर करती हैं। वो जो है न्यूमेरिकली जो है वो चीज़ों को देखना जो है वो ज़्यादा पसंद करते हैं। तो आपको जो है ये चीज़ें समहाउ पता होनी चाहिए, ठीक है। बाद में अगर आप किसी डिजिटल जो है एडवर्टाइजिंग एजेंसी के साथ जो है अगर कहीं पे इंटरव्यू वगैरह लाइन अप होता है तो you should have these concepts कि आप जो है वो वहाँ पे आंसर कर सकें। <clears throat> अच्छा, इसमें ये जैसे मैंने ऑब्जेक्टिव की बात कर रहा था ना, ये ब्रांड टू ब्रांड डिपेंड करता है। जो इस्टेब्लिश ब्रांड है ना अमेज़न पे, वो even they don't bother about ranking, they bother about awareness. क्यों? क्योंकि because they are the brands. For example मैं आपको यूटोपिया की बात बताऊं कि जब यूटोपिया की जो न्यू प्रोडक्ट लॉन्च होती है ना, तो उनके जो ppc मैनेजर्स होते हैं they don't worry about ranking, ठीक है। उनको ये टेंशन नहीं होती कि हमने ये जो न्यू एसकेयू लॉन्च किया है इसको रैंक कैसे करना है। All their campaigns are aligned how to create a maximum brand awareness, ठीक है। वो उनकी जो मेजर कंसर्न, वो यूटोपिया ब्रांड का नाम लगाओ तो अमेज़न वैसे ही उसको जो है वो आ, आ, पहले ही दिन जो है वो सेकंड पेज पे फेंक देता है या फर्स्ट पेज पे फेंक देता है उस प्रोडक्ट को। तो उनको जो है वो रैंकिंग की एज सच टेंशन नहीं होती। <clears throat> अच्छा, एक मिनट दीजिएगा, मैं इस पे जो है वो इसको चार्जिंग पे लगा लूँ, ये ऑफ हो जाएगा अभी।
ओके जी, ये जो है वो चार्जिंग पे लग गया। अच्छा, यहाँ पे जो है हमने एकॉज रोएस देख लिया है, तो ये जो है वो बेसिक KPIs थे, इसके अलावा भी हैं, वो हम जो है उसके ऊपर अभी आते हैं। अच्छा, इसमें कैंपेन मैनेजर में आ जाते हैं। फॉर एग्जांपल जो है ये हमारी जो है वो कैंपेन्स हैं, तो इसमें इन KPIs को जो है हम देख लेते हैं कि रियल टाइम ये कैसे जो है शो कर रहा होता है अमेज़ोन। नहीं, बल्कि जो चीज़ अभी दिखाने वाली है हम उनको सिलेक्ट कर लेते हैं। स्टार्ट डेट, ये जो हम बात कर रहे थे ना cost type, it can be CPC and it can be cost per impression impression, ठीक है। अच्छा, इम्प्रेशन आ गए, क्लिक थ्रू रेट आ गई, एडवर्टाइज आ गए, न्यू टू ब्रांड ऑर्डर्स भी आ गए, ठीक है। इसको हम बाद में देख लेते हैं कि न्यू टू ब्रांड जो आपके जो है आ, अच्छा ये देखें व्यूएबल इम्प्रेशन, ठीक है, कि आपका जो है वो बेसिकली कितने जो है लोगों ने इसको ऐड को व्यू व्यू किया, that is called viewable impression. तो ये अमेज़न इसको खुद जो है वो डिफ्रेंशिएट कर रहा है। अच्छा, आ, अब जैसे ये कैंपेन है एस पी, अच्छा इसके ऊपर भी ये अब आ, ये अब ये देखें, this is called a poor nomenclature, ठीक है। इसमें मुझे जो है वो आई मीन नाम कैंपेन का, अब इसके ऊपर हम बात कर लेंगे नॉमेनक्लेचर के ऊपर, what should be the name, बहुत सारी चीज़ें अभी जो है वो डिटेल में डिस्कस करने वाली हैं, लेकिन कैंपेन का नाम ऐसा होना चाहिए कि उसमें देख के उसको पता चल जाए कि उसके अंदर हो क्या रहा है, ठीक है। अ, अच्छा, इसमें कॉस्ट टाइप जो है वो हमारी CPC है, it means we will be charge as per clicks not as per impression. तो यहाँ पे जो है ये लास्ट सेवन डेज के अंदर हमें इस पे टोटल कितने इंप्रेशन है, सिक्सटी फोर थाउजेंड के करीब जो है इंप्रेशन आए हैं, और उसमें से जो है इस स्पेसिफिक कैंपेन्स के अगेंस्ट हमें जस्ट फिफ्टी फाइव इंप्रेशन है, which are very much low. लेकिन अगर आप वीडियो जहाँ पे कैटेगरी टारगेट हो रही है तो उसमें अराउंड फोर्टी के सॉरी फोर के जो है इम्प्रेशन आए हैं। Okay, top of impression share, ठीक है, इसका मतलब ये है कि आपका जो जो फॉर एग्जांपल जो टोटल इम्प्रेशन आए हैं वो टॉप ऑफ सर्च की बात हो रही है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम कहाँ गया ये टॉप ऑफ सर्च, ये ये टॉप ऑफ सर्च है ना, तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट में से आपको उस सर्टन कैंपेन में कितनी बार शो कराया गया, that is top of search impression share. ठीक है, अगर यहाँ पे टॉप ऑफ सर्च पे जो है, आ, अब टॉप ऑफ सर्च पे अगर हंड्रेड इम्प्रेशन आते हैं सिलिकॉन स्ट्रेच लिड्स के और मैं दस दफ़ा शो होता हूँ और नब्बे दफ़ा शो नहीं होता, तो my top of search impression share will be ten ten percent. ठीक है, और अगर मैं सौ में से फिफ्टी टाइम्स जो है शो होता हूँ तो मेरा जो top of search impression share होगा वो फिफ्टी परसेंट होगा। तो ये आमतौर पे एसन टारगेटिंग के केस में या कैटेगरी टारगेटिंग में ये नहीं होता, बट जो हमारे कीवर्ड्स की कैंपेन्स हैं वहाँ पे जो है वो शो होता है। अब यहाँ पे यहाँ पे एक तो आपको जो चीज़ समझ आ रही है कि यहाँ इस ब्रांड पे टॉप ऑफ सर्च को इम्पोर्टेंस नहीं दी जा रही, मे बी सीपीसी हाई है, I don't know what's the reason, लेकिन यहाँ पे जो है टॉप ऑफ सर्च पे इनके इम्प्रेशन शेयर कम है, less than five percent, less than five percent like that. ठीक है, और क्लिक्स के <clears throat> उसी सेम कैंपेन में कितनी जो है वो क्लिक्स आई हैं। अगर हम इसको फर्दर भी जो है वो अगर हम इसको सॉर्ट करा लें क्लिक वाइज, इसको जो है वो हम एक न्यू टैब में जो है वो ओपन कर लेते हैं। अच्छा, ये हम जो है वो टारगेटिंग लेवल पे आ गए हैं कि for example exact top targeting, अच्छा इसमें फॉर एग्जांपल इस एसन को जो है प्रोडक्ट टारगेट किया जा रहा है। अच्छा, अभी आपने परेशान नहीं होना कि <clears throat> हमने जो है वो बाकी तो चीज़ें प्लेसमेंट वाइज वो देखी नहीं और हमें ये भी नहीं पता कि इसमें ये क्या टारगेट हो रहा है, तो दैट्स नॉट आवर जो है वो point of discussion. Our point of discussion is KPIs. अच्छा, ppc में बहुत सी चीज़ें जो है वो इंटरलिंक्ड होती हैं, जैसे अब मैं इस पे बात कर रहा हूँ तो प्लेसमेंट की डिस्कशन भी आ रही है, एड टाइप्स की भी वो आ रही है, but you need to be patient. ठीक है, आप तहम्मुल से जो है वो चीज़ें सुनते जाएं। तो अभी जो हम KPIs के ऊपर हमारा फोकस है तो हम KPIs को जो है डिस्कस कर लें, बाकी ये टारगेटिंग कैसे हो रही है, कैसी करनी चाहिए, वो भी हम आहिस्ता आहिस्ता उसको भी कवर कर लेंगे। अच्छा, यहाँ पे जैसे ये प्रोडक्ट टारगेट किया जा रहा है या इस एसन को टारगेट किया जा रहा है, तो इसमें पिछले सेवन डेज़ में इम्प्रेशन क्या है, क्लिक्स क्या है, ठीक है, उसके अगेंस्ट CTR क्या है, four point four sect which is excellent, ठीक है, it is excellent CTR। और जो है वो फिफ्टी सिक्स पाउंड का जो है वो स्पेंड हुआ with cost per clicks point seven zero, which is somehow little bit higher, ठीक है, ये CPC uh, उस लिहाज से हाई है काफ़ी। और इसके अलावा जो है अगर आपने कन्वर्जन रेट निकालना है तो what should be the conversion rate, it should be seventeen divide by clicks eighty one, तो seventeen divide by eighty one is conversion rate. And CTR, what is a CTR? Uh, clicks divide by impression, eighty one divide by one eight one six is CTR, ठीक है। और इसके अगेंस्ट कितनी सेल्स जनरेट हुई, ACoS and again ROAS, return and ad spend, कि एक डॉलर के एवज आपने क्या खोया क्या पाया, that is ROAS, ठीक है। तो uh, अच्छा, ये तो जो है एक कैंपेन मैनेजर के अंदर जो है अमेज़न कहता है कि ये आपके KPIs हैं, लेकिन बाद में हम देखेंगे कि हमें ऑडिट के लिए कुछ फर्दर कैलकुलेशंस चाहिए होती हैं जिसकी बेस पे जो है हम ऑडिट कर रहे होते हैं, तो उनको भी आज हम इसी जो है वो KPIs के सेक्शन में डिस्कस कर लेते हैं। उसमें फर्दर है एवरेज ऑर्डर वैल्यू, ठीक है, जिसको हम कहते हैं AOV। What is the average order value? It is basically amount of sale, ठीक है, एक ऑर्डर के अगेंस्ट आपकी एवरेज सेल क्या है, that is average order value. अब आप सोच रहे होंगे कि सेल अगर हम जो है वो दस डॉलर की प्रोडक्ट बेच रहे हैं तो हमें दस डॉलर की सेल होगी, और अगर एक ऑर्डर आया है तो दस divide by I mean one, तो इसमें जो है why it is average. Average इसलिए इम्पोर्टेंट है uh, क्योंकि uh, इसमें जो है हमेशा आपकी जो सेल होती है uh, Sale is not always equal to selling price. ठीक है, अगर आप नाइन पाउंड की या नाइन डॉलर की प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं तो उसमें आपकी सेल जो है वो आ, कम ज़्यादा भी हो सकती है। उसमें ख़ास तौर पे आ, अगर तो आपके अब एवरेज ऑर्डर वैल्यू को आप कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं, देयर आर मल्टीपल वेज। ठीक है, आ, इसमें आप जो है आ, अगर आप वेरिएशंस ऑफर कर रहे हैं और एक बायर जो है वो दो यूनिट्स बाई कर रहा है एक ऑर्डर के अगेंस्ट, तो आपकी जो अमाउंट ऑफ सेल है वो बढ़ जाएगी। फॉर एग्जांपल आपकी जो है वो अगर नाइन डॉलर की प्रोडक्ट है और कस्टमर जो है उसकी दो यूनिट बाई करता है तो उस केस में आपकी जो है वो आ, वो क्या होगी, एवरेज ऑर्डर वैल्यू वो होगी nine plus nine divide by one, ठीक है, तो एटीन। ठीक है, तो आपकी जो एवरेज ऑर्डर वैल्यू है एटीन हो गई। ठीक है, आ, इसके अलावा जो है आ, आ, एक चीज़ है जिसको हम बोलते हैं targeted ACoS. What is a targeted ACoS? ये बेसिकली वो एकॉज है, ideally, not ideally but mostly, mostly it's break even point. ठीक है, ब्रेक इवन पॉइंट क्या होता है कि अगर आपका 25% प्रॉफिट मार्जिन है तो 25% इज योर ब्रेक इवन, जहां पे आप numerically, although there are some operational cost like VA salary, return refund, there are some, but numerically assuming everything uh, uh, like uh, बाकी जो है जिस तरह हम बाकी फ्रिक्शन को इग्नोर कर देते हैं, तो यहाँ पे जो लॉसेज हैं अगर उसको इग्नोर कर दिया जाए तो न्यूमेरिकली जो हमारा प्रॉफिट मार्जिन है पच्चीस परसेंट, अगर उसके ऊपर हम कोई चीज़ बेचते हैं तो ना तो हमें उसका मुनाफा हुआ है ना उसका नुकसान हुआ है, तो वो जो है हमारा ब्रेक इवन पॉइंट होता है। अब टारगेटेड एकॉज भी जो है वो आ, हमारी कोशिश होती है कि वो ब्रेक इवन पॉइंट से आ, कम ही हो। ठीक है, बट ये जो है वो आ, आ, वो जिस तरह है ना कि मुकामात आहो फ़गां और भी हैं, तो और काफ़ी चीज़ें होती हैं कि जिसकी वजह से जैसे ऑब्जेक्टिव की हमने बात की कि टारगेटेड एकॉज जो है वो आपकी चूँकि ऑब्जेक्टिव पे भी डिपेंड कर रहा होता है तो ये लाजमी नहीं है कि आपके ब्रेक इवन से नीचे हो, ठीक है। तो एनी हाउ ये भी एक जो है वो KPI है कि टारगेट एकॉज क्या होनी चाहिए, जो कि हम ये चीज़ें मैं आपको अभी इसलिए बता रहा हूँ because we will be using, we will be doing audit as per these KPIs। तो इनकी जो है वो उस वक्त कोई ये ना कह रहा हो कि जो है एवरेज ऑर्डर वैल्यू क्या होती है या टारगेटेड एकॉज क्या होती है। अच्छा, इसके अलावा होते हैं एक होता है कि मैक्स CPC, ठीक है। What is a max CPC? Max CPC वो अमाउंट है जो आप ऑफर कर सकते हैं वाइल बीइंग प्रॉफिटेबल, ठीक है। फॉर एग्जांपल अभी मैंने आपको यहाँ पे दिखाया कि यहाँ पे जो इनको ये जो 17 आर्डर्स आए हैं इनको CPC पड़ रही है 0.70 की, ठीक है। तो अब मुझे जो है और इनकी एकॉज है 41%, तो ये तो अफोर्डेबल नहीं है। तो मैं तो चाहता हूँ कि जो मेरी एकॉज है वो 25% से नीचे रहे, ठीक है। तो मुझे जो है वो आ, आ, अच्छा, आप में से किसी का क्वेश्चन है? अभी किसी के अनम्यूट होने की आवाज़ आई है मुझे। हाफिज़ गुलाम रसूल, ओके। अच्छा, आप लोगों का अभी तक क्वेश्चन नहीं आया, मैं <laughs> क्वेश्चन है नहीं, ये एंड पे पूछेंगे आप लोग।
एंड पे पूछेंगे आपसे।
ओके ओके ठीक है। अच्छा, वैसे 11:20 हो गए। अच्छा चलें, ठीक है। मैक्स CPC की हम बात कर रहे थे कि ये वो CPC है जो आप अफोर्ड कर सकते हैं। एक तो वो है ना 0.70 आपको चार्ज हो रही है, और फॉर एग्जांपल आप ये अफोर्ड नहीं कर सकते, आपका गोल है कि भाई इस पे एकॉज जो है वो 25% से ऊपर नहीं जानी चाहिए। क्यों 25% से ऊपर नहीं जानी चाहिए? क्यों? क्योंकि भाई मुझे ये एक्सपेंसिव आर्डर्स नहीं चाहिए, ना तो मेरी इससे कोई रैंकिंग हो रही है, तो मैं कोई 41% पे किसी एसन टारगेटिंग के अगेंस्ट मैं अपनी इन्वेंट्री ब्लीड नहीं कराना चाहता, ठीक है। तो I want to be profitable as these ASIN targeting. तो what should be your approach? Your approach should be to adjust the bid according to the uh, this max CPC. Now this is 0.50, maybe there is a, some placement setting, that's why it's being charged at 0.70. ठीक है, जो CPC होती है वो कभी भी आपकी बिड से ज़्यादा नहीं होती, लेकिन यहाँ पे बिड 0.5 है और CPC 0.7 है। इट मीन्स कि इन्होंने कोई प्लेसमेंट मल्टीप्लायर लगाया होगा टॉप ऑफ सर्च पे, rest of sorry product detail page पे, तो इस वजह से इनकी जो है वो CPC ज़्यादा है। तो मैक्स CPC जो है <clears throat> CPC at targeted ACoS, अच्छा, अब इसी की एग्जांपल ले लेते हैं कि फॉर एग्जांपल आपका क्लाइंट कहता है कि यहाँ पे जो है वो मुझे रमीज़ नज़र आ रहे हैं, मेरे हम नाम भी हैं रमीज़ याकूब। तो आपको क्लाइंट कहता है कि जी मेरी जो है ख़ासतौर पे ये एक कीवर्ड है या एक टारगेट है, इसके ऊपर जो एकाज है वो मैं चाहता हूँ कि पच्चीस परसेंट से ज़्यादा ना जाए। क्यों पच्चीस परसेंट से ना जाए? क्योंकि मेरा जो है वो प्रॉफिट मार्जिन पच्चीस परसेंट का है और मैं ऐसे टारगेट पे ब्लीड नहीं होना चाहता। तो although there are some other reasons कि आप उसको 25 परसेंट पे ला सकते हैं या नहीं, लेकिन एक क्वांटिटेटिव एनालिसिस के पॉइंट ऑफ व्यू से हम देख सकते लेते हैं कि आप इसको कैसे 41 से 25 परसेंट पे ला सकते हैं। तो वो आप आपको ये डेटा चाहिए होगा। आल्दो के बाद में हम इसको एक्सेल फाइल में जब देख रहे होंगे, बल्कि काम करता हूँ मैं इसको यहीं पे एक्सपोर्ट करा लेता हूँ तो कैलकुलेशन इजी हो जाएगी। अच्छा जी, तो आपका जो क्लाइंट है वो आपसे बोलता है कि मुझे जो है इसकी जो एकाज है वो 42 से पच्चीस परसेंट पे चाहिए। तो what should be the your bid at those targets. तो वो आप जो है उसके लिए आपको इसमें अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ मैक्स सीपीसी का numerically we can define it as average order value multiplied by uh, अच्छा टारगेटेड एकाज को ना मैं अब हर जगह ये वैसे नॉमेनक्लेचर के अंदर भी मैं टी ए यूज़ करता हूँ, वो जो मेरे साथ टीम होती है उनको तो पता ही होता है कि ख़ासतौर पे मुझे टी ए के नाम से जो कैंपेन्स चल रही हैं उनका डाटा चाहिए तो वो जस्ट सर्च बार में जाके टी ए लिखते हैं तो वो सारी टी ए की कैंपेन्स आ जाती हैं। अच्छा, average order value cross T A cross conversion rate, ठीक है, इन तीनों चीज़ों को हम देख चुके हैं कि T A, conversion rate, average order value, तो उस बेस पे हमारे पास मैक्स सीपीसी आ जाती है। तो what you need to calculate, you need to calculate average order value. So average order value क्या होती है? Average of the sale, where are the sales, ये है ना सेल, डिवाइड बाय ऑर्डर्स कितने आए हैं इस सेल्स पे, वो है ये। तो इसकी जो है uh, इसको हम पॉसिबल डेटा लॉस, अच्छा चलें ये 7.9 हो गया, ठीक है। तो इसको हम अप्लाई कर देंगे अक्रॉस दी ऑल कॉलम्स, तो हमारे पास ये इसकी जो है वो एवरेज ऑर्डर वैल्यू आ गई। तो अगर हमने मैक्स सीपीसी जो है वो कैलकुलेट करनी है, सॉरी मैक्स सीपीसी, तो what should be the max CPC? It should be like average order value multiplied by targeted ACoS. आपके क्लाइंट आपको बोल रहा है कि it should not go beyond 25%, so 0.25 multiplied by conversion rate. Okay, हमने <clears throat> कन्वर्जन रेट नहीं कैलकुलेट किया तो हम उसको अभी कैलकुलेट करा लेते हैं। What is a CVR? CVR is orders divide by clicks, ठीक है जी। तो दिस इज कन्वर्जन रेट, ठीक है जी। तो 21% का जो है ये कन्वर्जन रेट है, तो यहाँ पे आप इसको मल्टीप्लाई कर देंगे कन्वर्जन रेट के साथ, तो ये जो है आपकी मैक्स सीपीसी आ गई, जिसको आप ये अभी परसेंटेज फॉर्म में है, आप इसको नंबर में कन्वर्ट कर लें। ओके जी, तो इसका मकसद ये है 0.42, ठीक है। इसका मतलब ये है कि अगर जो है, अगर मेरा कन्वर्जन रेट यही रहे जो कि अभी है और मेरा एवरेज ऑर्डर वैल्यू भी यही रहे, तो इस 0.42 की बिड के ऊपर मेरी जो एकास है वो 25% से ऊपर नहीं जाएगी। ये इसकी न्यूमेरिकल जो हमने इक्वेशन ली है उसकी फिजिकल इंटरप्रिटेशन है, ठीक है। But in real time this can not be possible. Why? Because there are some external factors, because आपकी जो है वो जिसको हम क्वालिटेटिव एनालिसिस बोलते हैं कि आपकी निश जो है वो डिक्टेट कर रही होती है आपकी कन्वर्जन को, आपकी बिड को, और वो सब कुछ। हो सकता है इस 0.42 पे आपको इम्प्रेशन ही ना आए फिर, ठीक है। अच्छा, दूसरा ये है कि जब भी, भी आप इस तरह की सेल्स मैक्स सीपीसी पे जब एडजस्ट करते हैं तो आपकी सेल्स लाजमी है कि वो भी कम हो जाती हैं। इट्स नॉट लाइक दैट कि अगर आपको 0.70, अ, जो है वो सीपीसी के ऊपर अगर आपको 17 आर्डर्स आए हैं तो 0.42 पे भी पिछले 7 दिनों में 17 आएंगे, नो, आपको हो सकता है 5-7 आर्डर्स आए। मतलब जहाँ पे आपको डेली के 3 आर्डर आ रहे हैं या 2 आ रहे हैं, वहाँ पे जो है वो दो दिन में एक आर्डर आ रहा हो, ठीक है। तो your order velocity will be reduced but you will be profitable. So again it depends upon the objective. You need high sales or you want to be profitable, ठीक है। अच्छा, ये जो है वो एक बेसिक KPIs थे जिनको हमने डिटेल में देखा। अभी टाइम भी जो है वो काफ़ी हो गया है, तो आज की सेशन को मैं यहीं पे पॉज करूँगा और आप लोग जो है वो क्वेश्चन आंसर्स जो है वो हम क्वेश्चन आंसर्स कर लेते हैं और ये क्वेश्चन आंसर्स तो फिर आप आहिस्ते आहिस्ते चलते भी रहेंगे बाकी भी साथ साथ, लेकिन आज के जो सेशन के रिलेटेड है तो आप काइंडली जो है वो अपने क्वेश्चंस पूछ लें।
सही सही। अच्छा, क्वेश्चन मेरा ये था कि जैसे इट्स अंडरस्टैंडेबल कि प्रोडक्ट पे या नीश पे बहुत डिपेंड करता है कि किसका सीटीआर या किसका सीपीसी होना चाहिए, कितना होना चाहिए, और फिर उसके हिसाब से आप बिडिंग भी करते हो। और फिर आई थिंक आपकी जो कैंपेन्स रन हो रही होती हैं वो भी एक पहले लर्निंग स्टेज से आगे जाके ही फिर आपको ठीक से पता चलता है कि किसकी बिड कितनी होनी चाहिए।
हम्म,
और फिर देन अगेन वो सब जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उन पे भी बहुत डिपेंड करता है कि आपने कैंपेन्स फर्स्ट ऑफ ऑल किस तरह की चलानी है और ये सब।
हम्म,
बट देन आप लाइक क्वेश्चन ये कि विद टाइम आई थिंक इसका आइडिया हो जाता है कि uh, किसका कितना सीपीआई आना चाहिए या किसका कितना सीपीसी होना चाहिए या सीटीआर कितना रहना चाहिए।
हम्म, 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 हम्म। जी आ, हाँ, पैसेज ऑफ टाइम जो है वो चीज़ें हो जाती हैं और जैसे मैंने कहा कि ये ऑब्जेक्टिव पे जो है वो डिपेंड कर रहा है। जब स्टार्ट में हमारी जो है वो कैंपेन्स चल रही होती हैं तो उसमें even we can assume eighty percent ACoS, ठीक है, उस लिहाज से eighty to hundred percent ACoS वहाँ पे जो है हमने बिड सेट की होती हैं, हाई बिड सेट की होती हैं।
जी।
लेकिन जब हमारे ऑर्गेनिक ऑर्डर्स जो हैं इंक्रीज़ कर जाते हैं तो हम आ, उसमें जो है वो हम उसको फर्दर फाइन ट्यून करके उसको नीचे ले आते हैं।
हम्म सही सही।
हम्म।
बेसिकली जब हम नए किसी प्रोडक्ट पे काम कर रहे होते हैं या कुछ नई प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस करते हैं तो उसको फर्स्ट ऑफ ऑल उसकी रैंकिंग पे काम करते हैं, राइट? और फिर जो एक स्टेज आता है जिसपे सिर्फ एक ब्रांड अवेयरनेस पे काम चल रहा होता है, तो उससे भी तो इसकी वजह से जैसे आपका कहना है कि उसकी एक तो ऑब्जेक्टिव भी डिफरेंट हो गया, फिर उसके बाद आप जो जिन चीज़ों पे आप देखोगे, जिन टर्म्स पे आप देखोगे वो भी आपकी एक तरह की डिफरेंट हो जाएंगी, एंड देन फिर उसकी मेजरमेंट में भी डिफरेंस आ जाएगा, राइट?
हम्म। हम्म, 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 राइट।
सही। और फिर देन अगेन जैसे बात हुई है कि with time, with passage of time, और जितना प्रैक्टिकली ये होगा उतना ही बेटर ये समझ आएगा।
हम्म, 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 राइट।
सही। अच्छा, अब तो खैर जो एकोस टाइम्स रोआस था इसको ज़रा समझने में भी अभी भी मुझे इतना क्लियर नहीं लग रहा है ये, तो if in case you know I mean time भी कम है तो This is what I think कि एक दफ़ा दोबारा I think लेक्चर देख के if it's still unclear then I should be asking you, right?
कॉज के ऊपर?
ये एकोस टाइम रोआस जो आप कह रहे थे जैसे रेसिप्रोकल होता है और जी जी।
यस यस जी जी। इसका जो है जो मल्टीपल है वो हमेशा जो है वो वन के इक्वल होता है ठीक है। अगर आप गूगल भी करें the reciprocal of a number is the number you would have to multiply by to get the answer one ठीक है। जब किसी दो चीज़ों का जो है वो मल्टीपल वन होता है तो आ, अब फिजिकली ओके अगर मैं इसकी इंटरप्रिटेशन करूँ तो इट कैन बी एज कि जितनी हाई रो एज होगी उतनी लो एकॉज होगी ठीक है।
राइट।
ठीक है अगर मैं इसको फिजिकली इंटरप्रेट करूँ higher the ROAS lower the ACoS ठीक है। और किसी भी पॉइंट के ऊपर आपका जो मल्टीपल है इसका वन हो सकता है और वन होगा। और अगर मैं आपको एकॉज दूं तो आप उसकी मदद से रोएस भी फाइंड आउट कर सकती हैं ठीक है। तो ये
अच्छा अच्छा, yes yes, now I understood, yes I got it.
जी जी ठीक है। हम्म ओके जी। अच्छा नेक्स्ट जी कशान जिसका भी क्वेश्चन है आप काइंडली अनम्यूट होके पूछ लें।
जी अस्सलाम वालेकुम सर।
जी वालेकुम सलाम।
क्वेश्चंस तो सर काफ़ी हैं आज के इस पे भी हैं और पिछले भी कुछ एक दो क्वेश्चंस हैं। आई डोंट नो कि मैं किस तरह भी।
हम्म
अच्छा, अ, वैसे कॉस्ट और रोआस का अगर हम वैसे कॉन्सेप्चुअली देखें तो मैं अगर एक चीज़ बेच रहा हूँ तो मुझे अगर कॉस्ट ज़्यादा पड़ रही है, रिटर्न कम आ रहा है, ठीक है, उस केस में कॉस्ट मेरी हाई होगी ज़ाहिर है, और मुझे जब रिटर्न ज़्यादा आ रहा है तो कॉस्ट यानी मेरी ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी।
हम्म हम्म
इसको इस तरह से मतलब सिंप्लिसिटी जो है ये देख लेते हैं। अ, दूसरा ये कि अ, हम यानी पहली दफ़ा लेट्स से एक लिस्ट बना रहे होते हैं
हम्म
तो हम उसको लेके कैसे चलेंगे? लेट्स से मैंने कीवर्ड जो है अ, कोई दस पंद्रह जो है मेन कीवर्ड्स मैंने आइडेंटिफाई कर लिए। अब मेरी स्ट्रेटजी क्या होगी कि मैं लॉन्ग टेल कीवर्ड को ही इनिशियली टारगेट करूंगा टू सेव माय कॉस्ट, या मैं सारों को इवन यानी जो शॉर्ट टेल कीवर्ड्स हैं उनको भी शुरू से ही लेकर टारगेट करूंगा ताकि मेरी इंडेक्सिंग हो जाए, बेशक कॉस्ट मुझे हाई पड़ रही हो।
हम्म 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 हम्म
तो स्टार्टिंग में हम लोग कैसे चलेंगे और फिर इसके बाद हम कितने वीक्स चलाएंगे उसको, कैंपेन्स को अपनी, किस तरह हम लोग मल्टीपल कैंपेन्स बनाएंगे और कितने वीक्स चलाएंगे, इसके बाद हम डाटा एनालाइज करेंगे और उसके बाद फिर हम कुछ डिसीजन फर्दर लेंगे उनको।
हम्म हम्म
तो ये एक पहला क्वेश्चन तो ये है।
अच्छा, इसमें जो आपका ये क्वेश्चन है इसको अगर हम रैंकिंग वाया ppc वाले सेशन में अगर हम इसको डिटेल में देख लें, इट्स ओके।
ठीक है, ठीक है, सही है। दूसरा, अभी जिस तरह आपने क्लिक की बात की है तो इट मीन्स कि हमारे कंपेटिटर्स लेट से कंटिन्यूसली हमारे एसिन पे क्लिक करते रहते हैं, तो हमें कॉस्ट पड़ती रहेगी या कोई आइडेंटिफाई कर रहा होता है अमेज़न के भाई एक पर्टिकुलर आईपी से लेट से नंबर ऑफ क्लिक्स आ रहे हैं तो डू समथिंग, कोई इस तरह के भी सिनेरियोज आते हैं?
अच्छा, उसमें जो है वो आ, जो आपकी सीपीसी होती है ना, ये पर सेशन होती है, ठीक।
ओके।
आ, एक होता है आपका पेज व्यूज, एक होता है सेशन। अच्छा, वैसे मुझे जो है वो बिजनेस रिपोर्ट को भी है एक वो listing optimization में उसमें डिटेल में दिखाना चाहिए था। सेशन जो होता है वो यूनिक बायर होता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं अगर आता हूँ अमेज़ोन के ऊपर, मैं जो है वो दस दफ़ा कोई कीवर्ड लिखता हूँ और उसके बाद मैं फॉर एग्जांपल किसी, अब इसी को एग्जांपल ले ले, मैं जो है वो एक कस्टमर हूँ, मैंने आया और मैंने इस ये जो टॉप स्पॉट्स पे हमारी प्रोडक्ट शो हो रही है, मैंने इसको क्लिक किया। अब मैं दोबारा आके दस बार भी इसको क्लिक करूंगा ना अगले चौबीस घंटों तक, तो मेरा एक ही क्लिक काउंट होगा। अमेज़न ये नहीं है कि टेन टाइम्स जो इसका सेलर है उसको चार्ज करेगा कि भाई दस क्लिक्स आई हैं, नहीं, एक सेशन जो होता है वो एक क्लिक क्रिएट करता है, ठीक है। उसमें मेरे मल्टीपल जो है वो पेज व्यूज हो सकते हैं। और हाँ, आफ्टर अगर मैं ट्वेंटी फोर आवर्स आके बाद आके दोबारा क्लिक करता हूँ तो नाउ जो है वो इसके सेलर को सेकंड बार जो है वो इसकी क्लिक जो है वो चार्ज होगी। But within twenty four hours while I am the unique customer, तो मैं इस पर चौबीस बार भी क्लिक करूँगा तो कॉस्ट जो है वो एक ही दफ़ा जाएगी इसके ऊपर।
जी जी, इट डजेंट मैटर कि मैं लॉग इन हूँ या नहीं हूँ, वो एक आईपी है जिससे भी सेशन ट्रैक कर रहा है वो इस तरह उसको काउंट करेगा।
जी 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 जी, वो एक बिल्कुल ए, एक क्लिक एक दफ़ा तो ज़रूर चार्ज होगी, उसके बाद नहीं होगी फॉर नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स।
जी जी, ठीक है। अम, अच्छा, एक अच्छा दूसरा अक्सर हम सुन रहे होते हैं कि लोग यानी ppc की कॉस्ट सेव करने के लिए ब्रॉड कैंपेन बनाते हैं और उसमें नेगेटिव टारगेटिंग भी कर रहे होते हैं, तो वो किस वो अग, अगली स्टेज पे जाके करते हैं या शुरू से ही हम लोग यानी चल रहे होते हैं इस किस्म की स्ट्रेटजी लेके just to save the ppc cost? यानी ppc की कॉस्ट सेविंग जो है वो हम लेट से तीन चार वीक्स बाद जो है जब हमें अप्लाई करनी होती है तो एग्जिस्टिंग कैंपेन को ही हम लोग मॉडिफाई कर रहे होते हैं या कोई न्यू कैंपेन्स बना रहे होते हैं, या हम किसी कैंपेन को हमने देखा कि वो रिजल्ट प्रोड्यूस नहीं किया उसने, तो हम लोग कितने अरसा बाद उसको स्टॉप कर देते हैं?
हम्म, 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 हम्म। अच्छा, उसमें न्यू कैंपेन्स हम क्रिएट कर रहे होते हैं, चूँकि जो हमारी कैंपेन्स होती हैं वो या तो रिसर्च कैंपेन्स होती हैं या फिर रैंकिंग कैंपेन्स होती हैं, ठीक है।
ये थोड़ा सा
तो आ, उसमें न्यू कैंपेन्स क्रिएट होती रहती हैं और वहाँ पे जो है हम उसको वो करते हैं। अच्छा, कैंपेन हम बहुत कम ही पास करते हैं, हम उसके जो कीवर्ड्स हैं या टारगेट्स हैं उनको जो है वो ज़्यादा पास करते हैं। और उसमें ये है कि जो कीवर्ड एक पुअर कन्वर्जन दे रहा है, जैसे मैंने आपको बोला कि conversion rate ten percent is considered to be a good conversion on Amazon, लेकिन एक कीवर्ड जो है वो चार पाँच परसेंट के हिसाब से चल रहा है, जबकि उस निश का average conversion more than ten percent है, तो उसमें बेहतर यही होता है कि उसको पास कर दिया जाए।
ठीक है। एक और चीज़ कि हम जब आउट ऑफ स्टॉक जाते हैं तो उस वक्त हमारी कैंपेन ऑटोमेटिकली, यानी हम कुछ पॉज करते हैं उनको या चल,
नहीं, no you don't need to pause, वो ऑटोमेटिकली हो जाएंगी, एड्स रुक जाएंगी।
क्योंकि हम मतलब अगर हमारी कैंपेन चल रही है, यूज़र को नज़र आ रहा है, लेकिन वो जब क्लिक करेंगे तो हमारा स्टॉक ही नहीं होगा, तो वो तो हमें फिर कॉस्ट नहीं पड़ती जाएगी उसको।
नहीं नहीं, जब आप आउट ऑफ स्टॉक चलेंगे आपकी एड्स डिलीवर होने स्टॉप हो जाएंगे, इनएलिजिबल हो जाएंगे एड्स आप।
अच्छा अच्छा अच्छा, ओके, ठीक है।
जी
अ, दूसरा आपने एक प्लेसमेंट मल्टीप्लायर की बात की थी, वो थोड़े से समझ नहीं आई कि हम बिड जो है हमारी पॉइंट फाइव है लेकिन प्लेसमेंट मल्टीप्लायर की वजह से कुछ इशू हो रहा है, तो वो थोड़ा सा नेक्स्ट नेक्स्ट सेशन में होगा।
वो नेक्स्ट सेशन।
ठीक है, ठीक है। इसके अलावा सर पिछले कुछ क्वेश्चंस थे कि listing optimization से रिलेटेड कि हमारी कोई दो लिस्टिंग्स, यानी is it possible कि हम किसी और लिस्टिंग के एग्जैक्टली जो है टाइटल let's कितने परसेंट मैच होना चाहिए कि हमारा टाइटल बिल्कुल ही सेम, तो ऑफ कोर्स शायद प्लेजरिज्म जो भी हो इशू आ सकता है, लेकिन कितने परसेंट सेम हो, क्योंकि कीवर्ड्स तो ऑलमोस्ट सेम आ रहे होते हैं, बस आगे पीछे हमने हमने करना होता है देखा जाए तो।
हम्म
तो वो सिमिलैरिटी के लिहाज से हम कैसे ऑप्टिमाइजेशन पे, यानी टाइटल जो है लेट्स हमें करना है तो कितने परसेंट सिमिलर हो या क्या इश्यूज इसमें हो सकते हैं अगर मैंने कोई मैच कर रहा हो बिल्कुल।
अच्छा, इसमें it's not about percentage कि आपका जो है वो टाइटल आपके रेलिवेंट कंपेटिटर से कितने परसेंट होना चाहिए। ऑफ कोर्स हंड्रेड परसेंट नहीं होना चाहिए, आ, लेकिन वैसे परसेंटेज नहीं है। चीज़ें ये है कि आ, जो यूएसपी मैटर कर रहा है आ, वो और जो आप मेन कीवर्ड पार कराना चाह रहे हैं वो चीज़ आपकी हमेशा वही रहेगी, ठीक है। और इसके अलावा जो है टाइटल की लेटर ऑन लेटर ऑन बाद में आप ये है कि उसमें स्प्लिट टेस्टिंग करते रहते हैं। आप जो है फॉर एग्जांपल आपने जो है वो दो तीन जो है वो उसमें यूएसपी हैं, तो आप उस एक एक यूएसपी, और जैसे मैंने आपको बात कहा था कि अगर फर्स्ट 75 करेक्टर्स कहीं पे शो हो रहे हैं तो आप फर्स्ट 75 करेक्टर्स जो है उसके अंदर आपका मेन कीवर्ड और यूएसपी शो करा रहे हैं, तो आप पहले कुछ और यूएसपी शो करा रहे थे, अब जो है दूसरा जो है यूएसपी, फॉर एग्जांपल एक यूनिक सेलिंग पॉइंट है वाटर प्रूफ, ठीक है, पहले आपने टाइटल में वो मेन कीवर्ड के साथ वो रखा हुआ था, फिर आपने कहा था कि ओके लेट्स रिमूव लेट जो है वाटर प्रूफ को एंड पे ले जाते हैं और जो नॉन स्लिपेबल इस प्रोडक्ट का एक यूएसपी है उसको आगे ले आते हैं। उस दौरान आप मॉनिटर करते हैं बैक एंड पे सीटीआर, ठीक है, टाइटल की जो स्प्लिट टेस्टिंग है that is measured by CTR. तो आप अपनी ppc में, क्योंकि बिजनेस रिपोर्ट का डेटा जो है वो आपको समझ ही नहीं आएगा कि पॉजिटिवली इम्पैक्ट हुआ है या नेगेटिव इम्पैक्ट हुआ है, but PPC is a helping hand to tell you what is the actual impact, is it impacting positively or is it impacting negatively. तो वहां पे अगर आपका CTR ड्रॉप हुआ है and you can make a graph and see पिछले सात आठ दस दिनों का ग्राफ, तो आपको पता होगा कि भाई वो जो पहला जो है यूएसपी टाइटल वो इससे बेहतर था। या अगर आपका सीटीआर इंक्रीज होने लग जाता है और आपकी कन्वर्जन भी अच्छी रहती है या इंक्रीज होने लग जाती है, it means कि अब आपने जो इस टाइटल में ये जो न्यू टाइटल लेके आए हैं that is better. तो परफेक्ट टाइटल का कोई सैंपल नहीं है, आई I mean mean, कुछ टेम्पलेट नहीं है कि आप उस पर एज it is चीज़ें डालेंगे तो that will work. आपको हाँ एक जो बेस्ट प्रैक्टिस है वो टाइटल के सेशन में मैंने डिटेल में बताई थी, but still later on you have to do split testing, split testing, and then finally you find an optimum title which has a good CTR and good uh, CVR.
तो सर जो हम जब इनिशियली लिस्टिंग क्रिएट करते हैं तो उसमें हमने टाइटल डाल दिया, लेकिन स्प्लिट टेस्टिंग के लिए हम लेट से दो टाइटल डालें, ठीक है, तो जो कैनोनिकल कैनोनिकल उसका यूआरएल जो बनता है वो पहले टाइटल से ही बन जाएगा और बाद में जब हम अगर स्प्लिट टेस्टिंग के बाद यानी वो चेंज हो जाता है या मतलब वो सेम रहता है, यानी ये भी एक इशू होता है अक्सर सुना है।
वो स्टार्ट में जो यूआरएल क्रिएट होता है, आ, हाँ नहीं उसमें तो हाँ आपके फर्स्ट जो है इसलिए जो है ना वहाँ पे मेन कीवर्ड आप वहाँ पे डालते हैं ताकि आपका जो है वो मेन कीवर्ड उस यूआरएल का हिस्सा बन जाए।
जी जी। हम्म हम्म।
आ, उस लिहाज से आप बात कर रहे हैं तो वो तो एक डिफरेंट केस है। यहाँ पे तो हम एक रियल टाइम जो एक वर्किंग टाइटल है ना उसकी बात कर रहे हैं कि जो कि आप बाद में आफ्टर लॉन्च के बाद जो है टू मंथ जब आप थोड़े से स्टेबल हो जाएं तो आप टाइटल में जो है वो मॉडिफिकेशंस करें।
जी जी।
लेकिन
हम्म।
इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि जब आप टाइटल को चेंज कर रहे हो ना तो फिर बाकी प्राइस को बिल्कुल ना डिस्टर्ब करें, इमेज को बिल्कुल ना डिस्टर्ब करें, बुलेट्स को बिल्कुल, ताकि आपको पता चले कि जो इफ़ेक्ट आया है वो किस वजह से आया है। तो वो मैं टाइटल की बात कर रहा था। स्टार्ट में तो जो बनता है वो तो एक यूआरएल क्रिएट करने के लिए होता है कि जिसमें आपके जो है वो टॉप के कीवर्ड्स हैं वो यूआरएल का हिस्सा बन जाए।
सही सही। जी जी ठीक है। सिमिलरली इसमें अगर हम टाइटल में सिंगुलर और प्लूरल की भी कोई वैल्यू होती है कि लेट से अगर कंपार्टमेंट है और कंपार्टमेंट्स हैं तो इनमें मैटर होता है या अमेज़न ऐसी उनको एक सिमिलर ट्रीट करता है?
हम्म। नहीं, इसकी होती है।
अच्छा, इसकी भी होती है।
हम्म।
और क्योंकि मैंने कुछ यानी अभी लिस्टिंग भाई मैं देख रहा था ऑप्टिमाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसमें इवन यानी कुछ ने space let's say three times a day है, कुछ ने three space times space a और स्पेस डे, कुछ ने इस तरह लिखा हुआ, लेकिन जो टॉप के कंपेटिटर्स हैं उन्होंने three dash times dash her day यानी डैश लगाया हुआ बीच में, और लेकिन जो हमारे जो हाईली रेलिवेंट कीवर्ड्स हैं उनमें डैश नहीं है, उनमें स्पेस ही है, बट स्टिल जो टॉप के कंपेटिटर्स हैं उन्होंने डैश लगाया हुआ। तो मैं अब टॉप के कंपेटिटर्स को फॉलो करूँगा या मैं जो हीलियम टेन जो सर्च वॉल्यूम जिनका हाई दे रहा है मैं उसको फॉलो करूँगा?
डैश स्पेस कीवर्ड्स में मुझे समझ नहीं आई, काइंडली रिपीट कीजिए।
यानी यानी अगर मैं कहता हूँ एक एक वर्ड है थ्री टाइम्स अ डे, ठीक है, अब इनमें वैसे तो स्पेस आती है three space times a day, ठीक है, अब जो टॉप के कंपेटिटर्स हैं उन्होंने three dash times dash a day इस तरह इन्हें डैश दी, स्पेस उन्होंने नहीं दी, उन्होंने डैश दिया हुआ है, ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म
लेकिन मैं जब हीलियम टेन से एक्सट्रैक्ट करता हूँ कीवर्ड्स तो उसमें स्पेस दी हुई है, उसमें डैश का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। तो अब मैं हीलियम टेन का डाटा फॉलो करते हुए टाइटल बनाऊंगा या कोई टॉप के कंपेटिटर्स यानी दो तीन टॉप के कंपेटिटर्स हैं जिनके रिव्यू भी बीस हज़ार या सिक्स थाउजेंड या इस तरह हैं, तो मैं उनको फॉलो करूंगा ऑप्टिमाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैंने नेट से करना है।
अच्छा, उसमें थ्री टाइम्स अ डे अगर तो आप उसके as a phrase search volume को वो कर रहे हैं ना, ताकि आपकी मैक्सिमम ट्रैफिक कैप्चर कर सके वो कीवर्ड, तो फिर तो आप जो है वो स्पेस के साथ जाएंगे, ठीक है।
जी जी
और इस केस में आप बिल्कुल भी जो वो ट्वेंटी थाउजेंड रिव्यूज़ वाले सेलर्स हैं उनको आप कॉपी नहीं करेंगे, लेट देम डू इट. तो उसमें आपको जो है ट्रैफिक चाहिए तो आप जो है वो हीलियम के मुताबिक जो कीवर्ड है आप वो डालेंगे वहाँ पे।
ठीक हो गया, सही है। और इसके अलावा सर लास्ट चलने क्वेश्चन है, सॉरी मैंने टाइम ज़रा ज़्यादा ले लिया। इसमें यह है कि हम जब जैसे कंटेंट अपना लिस्टिंग का कंटेंट हमने राइट करवाना है किसी कंटेंट राइटर से, तो उसको हम डाटा क्या प्रोवाइड करते हैं? उसको हम कीवर्ड्स का डाटा हम सारा खुद हर हमारी एंड से क्या प्रोवाइड करना होता है और वो फिर यानी उसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, ये थोड़ा सा यानी जहन था कि डिस्कस कर लिया जाए आपसे।
जी। आ, उसमें यह है कि आप अपनी जो टॉप के जो फ्रेजेस हैं ना जो आप पार कराना चाहते हैं, ठीक है, आ, वो भी ऑफ कोर्स उसमें जो एक कीवर्ड रिसर्च फाइल है वो भी आप उसको देते हैं। और खैर जितने भी अमेज़न के जो रिलेटेड कंटेंट राइटर हैं they already understand the importance के चीज़ों को जो है वो किस तरह वो करना है। और इसके अलावा आप जो है उनको अपने uh, एक बेनिफिट्स या जो एक रिव्यू इंसाइट है आप वो भी उनको देते हैं कि कौन सी चीज़ें कहाँ पे मैटर करती हैं। क्योंकि जो जैसे मैंने आपको बताया कि बुलेट वन के अंदर क्या चीज़ जानी चाहिए, बुलेट टू में क्या चीज़ जानी चाहिए, बुलेट फाइव में क्या चीज़ जानी चाहिए, तो आपका जो टॉप का बेनिफिट है वो तो बुलेट बुलेट वन में जाएगा, ठीक है। तो वो आप उसको जो है कैटेगराइज करके देते हैं कि ये मेरे जो है टॉप के बेनिफिट्स हैं, तो वो उस लिहाज से वो कंटेंट, तो वो ऑफ कोर्स वो आपको राइट करके देगा, लिख के देगा और उसके बाद आप उसको रिवाइज करेंगे तो अगर आप चेंजेस रिक्वायर्ड होंगी तो वो जो है रिवीजन कंटेंट राइटर कर देगा। आ, लेकिन इसमें जो कंटेंट राइटर होता है उसको भी वो खुद भी अपनी रिसर्च करता है निश पे ना चीज़ों को आ, वो करने के लिए। तो लेकिन आप जो है उसको कीवर्ड रिसर्च फाइल देते हैं और साथ में अपने जो टॉप के बेनिफिट्स हैं और जहाँ पे आप उनको पार करना चाहते हैं वो उसे बताते हैं, फिर वो उस हिसाब से आपका जो है कंटेंट मॉडिफाई कर लेते हैं।
सही सर, बुलेट पॉइंट्स के हवाले से एक था कि एक जगह रिकमेंड था कि आप स्क्वायर ब्रैकेट्स जो है ना उसके अंदर स्टार्ट करें अपने बुलेट पॉइंट। तो ये कोई है कोई कन्वेंशन कि स्क्वायर ब्रैकेट हम पुट करेंगे तो अमेज़न कुछ बेहतर इंडेक्स करेगा, या कोई ऐसी बात नहीं है, जस्ट रिकमेंडेशन है?
हम्म, हम्म, देखिए इसमें वैसे मैंने इसमें चीज़ें देखी डिस्कस की थी बुलेट्स में कि ये जो बेसिकली आप उसमें वो जो स्पेशल इमोजीज यूज़ करते हैं या वो, तो उसमें आपका जो है वो बाइट्स खर्च हो रहे होते हैं, ठीक है, स्टार्ट वाले, तो उस लिहाज से
नहीं जी, इमोजीज नहीं, सिर्फ स्क्वायर ब्रैकेट्स। इमोजीज तो बिल्कुल आपने बताया था।
स्क्वायर ब्रैकेट जो आप हेडिंग हेडिंग की बात कर रहे हैं,
नहीं नहीं, बुलेट पॉइंट्स में हम जो ओपनिंग एंड क्लोजिंग जो है स्क्वायर ब्रैकेट यूज़ करते हैं, तो वो भी अगर हम
स्टार्ट और एंड पे,
मतलब हम बुलेट स्टार्ट कर रहे हैं तो जो एक टॉप का पॉइंट है लेट से बी पी ए फ्री, ठीक है, इसको हम स्क्वायर ब्रैकेट में या लेट से इसको और क्या हो सकता है कि यानी लाइट वेट फॉर एग्जांपल या कुछ और अपना यूनिक सेलिंग पॉइंट है उसको हम स्क्वायर ब्रैकेट से स्टार्ट करें अपनी बुलेट जो है, तो इसकी जगह था कि रिकमेंड कर रहे थे लोग कि ये अमेज़न के लिए यानी ये भी है, लेकिन वो कुछ जगह पे देखा है कुछ जगह पे नहीं देखा, तो जस्ट अभी क्लियर नहीं है कि हमें करना चाहिए या नहीं, आपसे डिस्कस करना।
हम्म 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 हम्म। इसमें इसमें जो है आप रिसेंट जो इसकी गाइडलाइंस है अमेज़न के एंड से वायोलेशन, जिसमें ख़ासतौर पे आप जो सारे कैपिटल लेटर्स लिखते हैं ना अमेज़न उसको भी वायोलेशन समझता है, ठीक है। तो बायर पॉइंट ऑफ व्यू से या कन्वर्जन पॉइंट ऑफ व्यू से it is considered to be a good recommendation, लेकिन uh, हमारी कोशिश होती है कि हम अमेज़न की टॉस को जो है वो ब्रेक ना करें, ठीक है।
सही है।
तो आई एम नॉट श्योर कि ये जो कैपिट uh, ये जो स्क्वायर ब्रैकेट है is it against toss और नॉट, तो वो आप कंफर्म कर लें।
ठीक है,
अगर तो वो टॉस के अगेंस्ट नहीं है तो फिर आपकी वो पर्सनल चॉइस के ऊपर है।
सही सही, ठीक है सर, थैंक यू। फिर नेक्स्ट सेशन में मजीद फिर क्वेश्चन डिस्कस करें।
ओके, आज का जो है वो सेशन हम फिर यहीं पे जो है वो ख़त्म करते हैं, फिर इंशाल्लाह जो है वो नेक्स्ट सेशन में जो है मुलाकात होती है। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।
थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।